हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। इस वीडियो में हम एसएससी मैथ्स की फ्री ebook सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें 90 प्लस टीसीएस के सेट है, जिसमें 2400 प्लस क्वेश्चन है। तो अपन स्टार्ट करेंगे आज टाइम एंड distance. ठीक है, कौन कौन से एग्जाम करेंगे तो ssc cgl 2021 phase IX के, cgl mains 2020, cgl pre 2020, chsl 2020 और mts 2020। ये टोटल छः एग्जाम्स के क्वेश्चन अपन कवर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है अपने सामने, a car runs first to 75 kilometre at an average speed of 50 kilometre per hour, at the next 315 at an average speed of 70 kilometre per hour. What is the average speed of entire journey? देखो एंड Average speed का फॉर्मूला क्या होता है? आप बोलो सर Average speed का फॉर्मूला होता है total distance upon total time. ठीक है, टोटल distance की बात करें तो यहाँ से जोड़ के आ जाएगा, ये दोनों मिला के टोटल distance हो जाएगा। बोलो हाँ सर ठीक है, तो जोड़ लो इनको, तो ये कितना हो जाएगा 300 और 200 500 और 90, 590 टोटल distance हो गया। ठीक है, टोटल टाइम की बात करें, टाइम कैसे निकालेंगे? टाइम का फॉर्मूला अपन को पता है क्या होता है, distance अपॉन speed. Distance अपन को गिवन ही है 275, speed गिवन है 50, 5 से काटो पचम पच्चीस, बचेगा दो पचम पच्चीस, फाइव पॉइंट फाइव आ गया। ठीक है, ये एक का आ गया। दूसरे का क्या हो जाएगा, दूसरे का भी ऐसे ही निकाल लेंगे, 315 अपॉन 70, सात से ही कट जाएगा, सात चौको अट्ठाईस, इधर बचेगा तीन, सात पंजा पैंतीस, four point five. Five point five और फोर पॉइंट फाइव कितना हो जाएगा, तो आप बोलो सर ये हो जाएगा टेन, टेन से ये जीरो कट जाएगा। ठीक है, तो अपनी Average speed क्या आ जाएगी, 59 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, आगे देखो question number 2, the ratio of the speeds of two train is two ratio seven. If the first train runs 250 kilometer in 5 hours, then the sum of speed of both train. देखो दोनों ट्रेन की speed का रेशियो गिवन है अपन को। पहली ट्रेन का speed एस वन मान लिया, इसका एस टू, रेशियो गिवन है टू रेशियो सेवन। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इसकी speed अपन को गिवन है, आप बोलो सर speed तो नहीं गिवन है, लेकिन अपन को ये तो दिया है। और speed का फॉर्मूला क्या बोलता है, distance अपॉन time. Distance है 250, टाइम है 5 आवर्स, तो speed कितनी आ गई 50। दो का मतलब है 50, तो एक का मतलब 25 और सात का मतलब, अब बोलो सर सात का मतलब हो जाएगा पच्चीस सत्तर एक सौ पचहत्तर। अपन से दोनों speed का सम पूछा है, दोनों speed का सम कितना हो जाएगा 225। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर। ठीक है, आगे देखो question number 3, A and B started their journey from X to Y and Y to X. देखो क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसको समझते हैं अपन। देखो ए एक्स है, ये पॉइंट मान लिया अपन ने वाई, एक्स से वाई के बीच में एक distance है। ठीक है, distance क्या होगा अभी अपन मानेंगे। ए ने स्टार्ट करी यहाँ से, बी ने स्टार्ट करी यहाँ से। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ये हो गया। अब After crossing each other. तो देखो क्रॉस करने के लिए एक पॉइंट होगा, आप बोलो हाँ सर एक पॉइंट होगा, ये पॉइंट मान लिया पी, पी पॉइंट पे क्रॉस करेंगे तो यहाँ तक का खेल समझ लेते हैं पहले। देखो ए यहाँ से चल के यहाँ पहुँचा होगा और बी यहाँ से चल के यहाँ पहुँचा होगा, तो दोनों पहुँच गए ए और बी यहाँ पे। अब बोलो हाँ सर ठीक है। अगर दोनों एक टाइम पे इस पर पहुँचे, मतलब यहाँ से दोनों साथ में स्टार्ट करी थी जर्नी और यहाँ पे भी पहुँच गए एक साथ, तो दोनों को टाइम बराबर लगा होगा, तो अपन ने मान लिया इसको टाइम टी, टी लगा और इसको भी टाइम टी लगा, बराबर टाइम टी मान लिया अपन ने, कोई दिक्कत। इसका कॉन्सेप्ट यही रहता है कि दोनों यहाँ पे सेम टाइम पे पहुँचे होंगे, ठीक है। तो इसका टाइम टी हो गया, इसका टाइम टी हो गया। ये Distance मान लिया अपन ने एक्स से लेके पी तक का Distance मान लिया ए, पी से लेके वाई तक का Distance मान लिया बी, इसमें कोई दिक्कत अभी अपन मान ही रहे हैं, मानने में कोई दिक्कत नहीं है किसी को, मान लिया, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इसकी speed गिवन है अपन को, देखो ए की speed गिवन है बत्तीस किलोमीटर पर आवर, कितनी है thirty two kilometre per hour. इसकी speed मान ली अपन ने एस, मान ली, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये बत्तीस किलोमीटर पर आवर की Distance से टी टाइम में ये Distance कवर कर लेता है। इसको इक्वेशन में कैसे लिखेंगे, speed equals to distance upon time, distance है ए, टाइम लगा टी, ठीक है। अब बी की बात करते हैं, बी ने क्या किया, बी ने एस speed से बी Distance कवर किया, ठीक है, कितने टाइम में, आप बोलो सर टी टाइम में कवर किया, ठीक है। ये इनने इस पॉइंट की बात हो गई। अब इस पॉइंट के बाद, इस पॉइंट के बाद ए इस साइड मूव कर गया होगा और बी इस साइड मूव कर गया होगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। यहाँ का टाइम भी अपन को गिवन है, क्या गिवन है टाइम, देखो यहाँ पे गिवन है ए का टाइम ये रहा छः अट्ठे अड़तालीस और एक उनचास बटे आठ, और बी का टाइम गिवन है आठ आर, ठीक है। और Distance अपन को पता ही है, speed अपन को पता ही है। तो अब ए ने कितना Distance कवर किया होगा, आप बोलो सर अब ए ने Distance कवर किया बी, ए की speed है बत्तीस, Distance कवर किया इसने बी, टाइम लगा उसको फोर्टी नाइन बाय एट, जो कि एट ऊपर आ जाएगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और बी ने कितना Distance कवर किया था, आप बोलो सर अब बी ने Distance कवर किया ए, इसको टाइम लगा कितना एट आवर्स, और इसकी speed एस अपन ने मानी थी, ठीक है। अपन को क्या निकालना है, अपन को निकालना है speed of B in kilometre per hour, मतलब इस एस पे कंसंट्रेट करना है, ठीक है। तो इस एस पे कंसंट्रेट करते हैं, S equals to A by eight, इस ए को हटाओ, ए को हटाएंगे तो यहाँ से क्या आ जाएगा, आप बोलो सर यहाँ से आ जाएगा थर्टी टू इंटू टी, तो ये वैल्यू पुट कर देते हैं इसमें, ये वैल्यू इसमें पुट करेंगे, ए की जगह क्या थर्टी टू इंटू टी, आठ से ये कट गया चार बार में, तो एस इक्वल्स टू क्या आ गया फोर टी। लेकिन टी के टर्म में भी नहीं चाहिए अपन को, टी को कहाँ से हटाएंगे, आप बोलो सर टी को यहाँ से हटा दो तो बी वाई एस हो जाएगा, ठीक है। ये एस को इस साइड भेज दो तो एस स्क्वायर हो गया। अभी बी की वैल्यू तो यहाँ से निकल जाएगी आठ चौको बत्तीस, बी की वैल्यू क्या आ गई फोर इंटू फोर्टी नाइन, तो एस स्क्वायर अपने पास ये आ गया, अगर इसकी एस की वैल्यू चाहिए तो इसका अंडर रूट, और अंडर रूट लेंगे तो एक चार बाहर आ जाएगा, एक सात बाहर आ जाएगा, सात चौको क्या होता है अट्ठाईस, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर। ठीक है, आगे देखो question number four, a journey of 900 kilometre completed in 11 hour, two fifth of the journey completed at the speed of 60 kilometre per hour, then the remaining speed का बतानी है अपन को। तो देखो टू फिफ्थ निकालो, इसका 900 का कितना होता है, आप बोलो सर पाँच से इसको काटो, पाँच एकम पाँच बचेगा चार, पाँच अट्ठे चालीस, एक सौ अस्सी दूनी तीन सौ साठ। ठीक है, तीन सौ साठ Distance उसने कितने की speed से कवर किया, साठ किलोमीटर पर आवर की speed से। कितना टाइम लगा होगा, छः आवर। मतलब उसने टोटल 900 किलोमीटर का Distance है, जिसमें से सिर्फ छः घंटे में 360 किलोमीटर कवर किया। बचा कितना Distance, आप बोलो सर बचा चार सौ चालीस, चार तीन सात नहीं पाँच सौ चालीस, पाँच सौ चालीस ये Distance बचा। और ये Distance उसने कितने घंटे में कवर कर लिया, मात्र पाँच घंटे में। कितने की speed से करा होगा, पाँच एकम पाँच, पाँच अट्ठे चालीस, एक सौ आठ की speed से करा होगा कवर। बात क्लियर है, बात क्लियर है ना। देखो ये Distance मान लिया अपन ने नौ सौ है, तो यहाँ तक का Distance तीन सौ साठ जो उसने छः घंटे में कवर किया, बाकी पाँच सौ चालीस Distance उसने पाँच घंटे में कवर किया, टोटल उसको इलेवन आवर लगे। तो यहाँ से speed आ गई साठ एवरेज, और यहाँ से एवरेज speed आ गई कितनी, एक सौ आठ। ठीक है, आगे देखो question number five, a train cover a distance of two twenty five kilometre in this time. ठीक है, यूनिफॉर्म speed से, तो speed का फॉर्मूला होता है Distance अपॉन time. Distance दिया अपन को दो सौ पच्चीस, टाइम गिवन है अपने को दो दून चार और एक पाँच बटे दो। ठीक है, ये speed आ गया। अब अपन को क्या चाहिए, ये Distance दिया है, आप बोलोगे हाँ सर ये Distance दिया है, अपन अगर टाइम निकालना है अपन टाइम कर देंगे तो क्या आएगा, ये भी speed का फॉर्मूला और speed तो सेम है ट्रेन की, दो सौ पच्चीस दूनी क्या हो जाएगा चार सौ पचास। ठीक है, तो टाइम बराबर क्या आ गया पाँच, मतलब उसको पाँच घंटे का समय लगेगा चार सौ पचास किलोमीटर चलने में। ठीक है, आगे देखो question number six, a train cover a distance of दो सौ पच्चीस किलोमीटर, ये सेम दिया, time taken by train to cover a distance छः सौ तीस किलोमीटर, वही है अभी किया था अपन ने, speed equals to distance upon time, दो सौ पच्चीस दो दून चार और एक पाँच बटे दो। ठीक है, इस बार छः सौ तीस किलोमीटर चलना है, टाइम बताना है अपन को।
कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। 225, देखो इसको काटो सबसे पहले तो दो से काट लो तो बचेगा ये तीन, ठीक है, ये एक और ये बचेगा एक, पाँच, तीन सौ पंद्रह। अब पाँच से काट लो, पाँच चौको बीस, पचम पच्चीस, पाँच से एक कट जाएगा, पाँच छक्का तीस, पाँच तिया पंद्रह, नौ पंजा पैंतालीस, नौ सत्तर तिरसठ, ये पाँच से पाँच कट गया, टी इक्वल्स टू क्या आ गया seven, B option correct answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, a person travel five x distance at a speed of five kilometre per hour, x distance at a speed of five kilometre per hour, four x distance at a speed of this and take a total time this, what is the total distance travel by person. देखो अपन को एक फार्मूला पता है, गोल्डन फार्मूला क्या है, time equals to distance upon speed. ठीक है, Distance कितना दिया है तो आप बोलो सर पहले दिया है फाइव एक्स जो उसने पाँच किलोमीटर पर आवर की speed से चला, फिर Distance दिया एक्स जो उसने फाइव किलोमीटर पर आवर की speed से चला, और फिर दिया Distance फोर एक्स जो उसने दिया सिक्स किलोमीटर पर आवर की speed से। तो ये भी time है, ये भी time है और ये भी time है, और तीनों time मिला के टोटल time अपन को गिवन है कितना, एक सौ बारह मिनट। सब आवर में दिया है तो इसको भी आवर में कन्वर्ट कर लो। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। यहाँ से LCM ले लेंगे, कितना आ जाएगा आप बोलो सर LCM आ जाएगा थर्टी, एक्स कॉमन ले लिया अपन ने, इधर छः से मल्टीप्लाई करेंगे ये पाँच छः का तीस, इसमें छः से मल्टीप्लाई करेंगे ये छः, और इसमें पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे चार पंजा बीस। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इधर से आ रहा है एक सौ बारह अपॉन साठ। अब देखो तीस से ये कट गया दो बार में, दो से ये कट गया फिफ्टी सिक्स बार में, और तीस बीस पचास और छः छप्पन ये पूरा कट गया। तो x की वैल्यू क्या आ गई वन। x की वैल्यू अगर अपने पास वन आ गई तो अपन से क्या पूछा, total distance travel. Total distance कितना, पाँच एक्स और एक छः एक्स और चार दस एक्स। टेन एक्स का मतलब क्या हो जाएगा, टेन इंटू वन, जो कि टेन अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखो question number eight, Shyam drives his car thirty kilometre at a speed of forty five kilometre and for the next one hour twenty minute he drives speed of fifty one kilometre per hour. Find the average speed for the entire journey. देखो राम ने क्या किया, तीस किलोमीटर चला वो पैंतालीस किलोमीटर पर आवर की speed से। अपन को निकालना है Average speed. Average speed का फॉर्मूला होता है total distance upon total time. तो अपन को Distance कुछ तो दिख रहा है, क्या दिख रहा है, तीस किलोमीटर Distance चला। ठीक है, टोटल Distance, तो इसका time नहीं है अपन को पता, तो इसका time कैसे निकालेंगे, time equals to distance upon speed, ठीक है। Distance है तीस और पैंतालीस की speed से चला तो कितना time लगा होगा, आप बोलो सर ये पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस, टू बाई थ्री आवर्स लगा होगा, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद next for next one hours twenty minute, one hour तो वन आवर होते हैं, ट्वेंटी मिनट को आवर में कन्वर्ट करो ट्वेंटी बाई सिक्सटी, जो कि क्या हो जाएगा वन बाई थ्री, और इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा तीन एकम तीन और एक चार बटे तीन। तो for next four by three hours he drive a distance at fifty kilometre per hour. तो Distance निकालना है अपन को, क्या हो जाएगा speed into time, speed है फिफ्टी वन और कितने की time में चला फोर बाई थ्री, तो यहाँ से Distance आ गया। अब बोलो हाँ सर ठीक है, तीन से इसको काटो, तीन एकम तीन, तीन सात इक्कीस, सत्रह सात चौको अट्ठाईस, चार एकम चार और दो छः, ठीक है, सत्रह चौको अड़सठ, ये आ गया अड़सठ। टोटल Distance हो गया अपने पास, टोटल Time और निकालना, Time नीचे वाला कितना है फोर बाई थ्री, ये टोटल Time हो गया। Average speed निकाल लो, अब कोई दिक्कत तकलीफ कोई तकलीफ नहीं है, इसको जोड़ो तो ये आठ का आठ ही रहेगा, छः तीन नौ हो जाएगा, नाइन्टी एट, इधर तीन LCM आ जाएगा, तीन ऊपर चला जाएगा और चार दो छः हो जाएगा, ठीक है, ठीक है ना। तीन से ये कट जाएगा दो बार में और दो से ये कट जाएगा फोर्टी नाइन टाइम्स में। तो Average speed क्या आ गई अपने पास फोर्टी नाइन किलोमीटर पर आवर, ठीक है। आगे देखो question number nine, a railway engine passes two bridge of length this and this in hundred second and sixty second, twice the length of the entire railway engine respectively. तो अपन से पूछा लेंथ की ट्वाइस कितनी है। देखो एक रेलवे इंजन ने पास क्या किया, एक ब्रिज को पास किया, एक ब्रिज को नहीं दो ब्रिज को पास किया। इसके अपन को Distance दिया है मीटर पर सेकंड में, तो अपन मीटर पर सेकंड में ही सब कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि ये भी मीटर में ही पूछा अपन को, सब मीटर पर सेकंड में ही रहने दो। फॉर्मूला अपने पास एक ही रहता है, speed equals to distance upon time, ठीक है। आप बोलो सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो speed तो दोनों केस में सेम होगी, आप बोलो सर ठीक है। ये 400 मीटर का ब्रिज प्लस इंजन की लेंथ, 400 मीटर तो ब्रिज की हो गई, प्लस अपन से पूछा है इंजन की लेंथ, तो वो दोनों कवर किया उसने कितने सेकंड में, 100 सेकंड में। आप बोलो सर ठीक है। और यहाँ पर 235 मीटर का ब्रिज प्लस इंजन की लेंथ, ये कवर किया उसने 60 सेकंड में। तो यहाँ से इंजन की लेंथ निकाल लेंगे, कोई बड़ी बात।
कोई बड़ी बात नहीं है, ये जीरो से ये जीरो कट गया, छः से इधर मल्टीप्लाई करेंगे, छः चौको चौबीस सौ ई प्लस सिक्स ई बराबर इधर से दस से मल्टीप्लाई करेंगे two three five zero plus ten E, ठीक है। तो ये टेन ई सिक्स ई में से जाएगा, बचेगा फोर ई। इधर चौबीस सौ में से तेईस सौ पचास माइनस हो जाएगा तो बचेगा पचास। इसका, इसको काटो मत, क्योंकि अपन को क्या चाहिए, इसका दो से काटो पच्चीस और ये दो, पच्चीस बटे दो क्या आ गई, इंजन की लेंथ आ गई। लेकिन अपन से डबल ऑफ इंजन लेंथ पूछा है तो ये हो जाएगा टू पच्चीस, ठीक है। इसका डबल पूछा है ना इंजन की लेंथ का, लंबाई का दोगुना पच्चीस। आगे देखो question number ten, A takes three hours more than B to walk D kilometre. A ने क्या किया, तीन घंटे ज़्यादा लगाए बी से डी किलोमीटर चलने में, ठीक है। देखो ए चला डी किलोमीटर, बी चला डी किलोमीटर, इसने टाइम लगाया टी आवर्स, इसने टाइम लगाया टी प्लस थ्री आवर्स, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। फिर क्या बोल रहा है, if A double his speed, ये ए है ये बी है, ए उसकी speed को डबल कर लेता है, then he can make it one hours less than B. अभी वो ऐसी speed से चल रहा है और ये चल रहा है किससे, इसकी speed एक्स मान लो, इसकी speed वाई मान लो, ठीक है। अब इसकी speed इसने कर दी टू एक्स, तो इसको कितना टाइम लगेगा, वन आवर्स लेस। जैसे इसको लग रहा है टी टाइम, तो इसको लगेगा टी माइनस वन टाइम, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। Then how much time does A required to walk D, how much time does A require to walk D kilometre. अपन को ए का टाइम निकालना है कि डी किलोमीटर वॉक करने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ गया, बोलो सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से देखो पहले इसको सॉल्व करो, दो इक्वेशन है अपने पास, तीन वेरिएबल हैं, दोनों को डिवाइड कर लो, ठीक है। एक्स से एक्स कट गया, डी से डी कट गया, अपने पास क्या आ गया, T minus one upon T plus three, ये नीचे वाला ऊपर चला गया, बराबर क्या आ गया वन बाय टू, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। टू से इसको मल्टीप्लाई कर दो, टू टी माइनस टू, इधर से टी प्लस थ्री, ठीक है। टू टी में से टी चला जाएगा, टी बचेगा, और थ्री प्लस टू कितना हो जाएगा, फाइव। अपन से क्या पूछा था, डी किलोमीटर चलने में कितना समय चाहिए। पहली वाली कंडीशन से देखा जाए तो उसको चाहिए T plus three eight hours चाहिए, मतलब पाँच प्लस तीन आठ घंटे उसको चाहिए। ठीक है, ठीक है ना।
क्वेश्चन नंबर 11 है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, a car cover a distance of 90 kilometre in 50 minute, what is its speed. देखो 90 किलोमीटर कवर किए, मीटर पर सेकंड में speed पूछी थी, ये ध्यान रखना है। 90 किलोमीटर है तो इसको मीटर में कन्वर्ट करने के लिए 1000 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और 50 मिनट है तो मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 60 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब इसको काट लो, देखो ये दो जीरो से दो जीरो कट गए, पाँच से ये दस कट गया दो बार में, दो से ये कट गया तीन बार में, तीन से ये कट गया तीस बार में, तीस अपना करेक्ट आंसर आ गया। ठीक है, आगे देखो question number 12, Akhil rides first 12 kilometre at a speed of this, further this this, find average speed. देखो एवरेज speed का सिंपल सा फॉर्मूला होता है, क्या होता है एवरेज speed का सिंपल सा formula, total distance upon total time. Total distance कितना, 12 किलोमीटर और 6 किलोमीटर, मतलब 18 किलोमीटर। टोटल time, time कैसे निकालेंगे, देखो speed equals to distance upon time, time निकालना है distance अपॉन speed, distance कितना 12 किलोमीटर, ठीक है, 16 किलोमीटर पर आवर की speed से कवर किया है इसने, प्लस 6 किलोमीटर distance इसने 20 किलोमीटर पर आवर की speed से कवर किया। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। तो इसको काट लो, चार तीन बारह, चार चौको सोलह, ये तीन से कट गया, तीन से क्या कट गया, दो तीन छः, तो दस दूनी बीस। अब इधर दस बन रहा है, इधर चार बन रहा है, ये तीन बटे दस और तीन बटे चार, ठीक है। LCM ले लेते हैं, LCM कितना आ जाएगा, तो आप बोलो सर चार, इनका LCM आ जाएगा बीस, ठीक है। तो इधर दो से मल्टीप्लाई करेंगे, ये तीन दूनी छः हो जाएगा, और इधर कितने से चार पंजे बीस, पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच तीन पंद्रह, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। पंद्रह और छः कितना हो जाएगा, इक्कीस, छः तीन अठारह, छः तीन अठारह नहीं, थ्री सिक्स जा एटीन और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। तो ये हो गया अपने पास एक सौ बीस अपॉन सेवन। कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, तो देखो सात एक कम सात बचेगा पाँच, सात सतैया उनचास बचेगा एक बटे सात, seventeen is to one by seven, C option अपना करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है अपने सामने, इसमें बोल रहा है Ram travel from a place Z to P at an average speed of this 130 kilometre per hour. तो अपन ने टोटल distance मान लिया डी, मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एवरेज speed का फॉर्मूला क्या होता है, average speed 130 equals to total distance, total time मान लिया अपन ने टी लगा है, ठीक है।
बिल्कुल ठीक है। फिर क्या बोल रहा है, he travelled first 75% distance in two third of the time, rest and average speed of x, the value of x बताना, एक्स बाई टू बतानी है अपन को, मतलब एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे, देखो ये 75% Distance इसने कवर किया कुछ अलग speed से, उसके बारे में अपन से कुछ नहीं बोला, तो अपने बचा कितना, आप बोलो सर 75% का मतलब होता है थ्री बाई फोर, तो बचा कितना वन बाई फोर, मतलब डी बाई फोर Distance उसने किस एवरेज speed से कवर किया, एक्स एवरेज speed से, ठीक है। तो उसको time कितना लगा होगा, देखो टू थर्ड time यहाँ लग गया, तो time लगा होगा one third D by three. ये क्वेश्चन किस किस को समझ में आ गई, देखो 75% Distance ऑलरेडी कवर कर चुका है, तो बच्चा कितना वन ट्वेंटी फाइव परसेंट Distance, और टू थर्ड time में कवर कर चुका है, time भी वन थर्ड बचा, ठीक है, एक्स speed से कवर किया। यहाँ से टी की वैल्यू निकाल लो, डी के टर्म में आ जाएगी, टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, डी बाई वन थर्टी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। यहाँ रख दो टी की जगह डी बाई वन थर्टी, ठीक है। तो देखो डी से डी कट गया, कोई दिक्कत इसमें किसी को, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये दोनों का मल्टीप्लाई होगा, ये दोनों का मल्टीप्लाई होगा। क्यों होगा मल्टीप्लाई, क्योंकि ये इसके नीचे आ जाता। तो देखो one thirty into x equals to four x, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। वन थर्टी इंटू थ्री, और अपन को एक्स बाई टू की वैल्यू निकालनी है, इसको फोर से डिवाइड करके एक्स बाई टू की निकालनी, निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है ना। पहले इसको काट लो चार से, चार तीन बारह बचेगा एक, चार दूनी आठ। या एक काम करते हैं, पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है, आसानी हो गई। तेरह तिया उनचालीस, ठीक है, थर्टी नाइन, तीन सौ नब्बे डिवाइड बाय चार, अब कर लो। तो देखो चार नाम छत्तीस, बचेगा कितना, तीन बचेगा, चार सत्ते अट्ठाईस, ठीक है, बचेगा दो, चार पंजे बीस, ठीक है, संतानवे पॉइंट पाँच आ गया क्या एक्स। अपन को एक्स बाई टू निकालना है तो नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव को दो से और डिवाइड करना पड़ेगा, एक्स बाई टू आ जाएगा। दो से डिवाइड करेंगे कौन सा ऑप्शन आएगा, आप बोलो सर ये आ जाएगा, ठीक है। अरे करके देख लो यार, चार एक बचेगा, इधर सोलह आठ बार में चला जाएगा, अड़तालीस पॉइंट बचा कितना, पंद्रह, पंद्रह का आधा सेवेंटी फाइव,
ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, if Raman drives his bike at a speed of 24 kilometre per hour, he reaches office 5 minute late. He drives at a speed of 30 kilometre per hour, he reaches 4 minute early. How much time will he take to reach office at 27 kilometre per hour. देखो ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान है अगर इसको अपन एक तरीके से करें। अच्छा, आपने एक फॉर्मूला पढ़ा speed equals to distance upon time, ठीक है, और ये चीज़ भी सबने पढ़ी होगी कि distance अगर कांस्टेंट हो तो speed क्या होती है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है time के, ठीक है, ये पढ़ी होगी, इसका यूज अपन आज इस क्वेश्चन में करेंगे, ध्यान रखना, ठीक है। speed का रेशियो अपन निकाल सकते हैं क्या? आप बोलो सर बिल्कुल निकाल सकते हैं, यहाँ 24 है यहाँ 30 है, 24 रेशियो 30 हो जाएगा। इसको अगर अपन 6 से काट लें तो छः चौको चौबीस, चौबीस है, छः चौको चौबीस, छः पंजे तीस, रेशियो क्या आ गया फोर रेशियो फाइव, ठीक है, ये speed का रेशियो आ गया। तो time का रेशियो क्या हो जाएगा, अभी बताया था इसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, मतलब ये इधर आ जाएगा ये इधर आ जाएगा, फाइव रेशियो फोर, ठीक है, ये time का रेशियो हो गया। Time में गैप कितने का है, आप बोलो सर time में गैप है 1 यूनिट का। Time में गैप यहाँ से देखो कितने का है, 5 मिनट लेट पहुँचता है, 4 मिनट अर्ली पहुँचता है। देखो ये 5 मिनट लेट पहुँच रहा है, ये 4 मिनट अर्ली, तो दोनों time जुड़ जाएंगे, ये 5 और ये माइनस चार, जोड़ो जोड़ जाएंगे मतलब 9 मिनट। 1 यूनिट का मतलब आ गया 9 मिनट, ठीक है, 1 यूनिट का मतलब अगर 9 मिनट आ गया तो 4 यूनिट का मतलब कितना हो जाएगा, 36 मिनट, ठीक है, 36 मिनट 4 यूनिट का मतलब आ गया। Speed अगर अपन को निकालनी है तो कैसे निकालेंगे, speed नहीं distance अगर अपन को निकालना है तो कैसे निकालेंगे, speed into time. Speed क्या है, आप बोलो सर ये speed ले लो या ये ले लो, ये ले लेता हूँ मैं, 30 किलोमीटर पर आवर। Time कितना लगा, इसी की वैल्यू अपन ने निकाली, 36 मिनट लगा, लेकिन मिनट से काम चलेगा नहीं, सेकंड में आवर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। 30 से ये कट जाएगा 2 बार में, 2 से ये कट जाएगा 18 बार में, तो 18 किलोमीटर क्या आ गया, टोटल distance आ गया। टोटल distance अपने पास आ गया। अपन से पूछा है 27 किलोमीटर पर आवर की speed से चलने में कितना time लगेगा, तो time इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, distance अपॉन speed. Distance है 18, speed है 27, नौ दूनी अठारह, नौ तीन सत्ताईस, टू बाई थ्री आर लगेंगे, आर को मिनट में कन्वर्ट करना है, तीस दूनी साठ और बीस दूनी चालीस, ये ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। ये तरीका समझ में आया, this is the best approach, ठीक है। आगे देखते हैं question number 15। The distance between two towns is covered in 7 hours at a speed of 50 kilometer per hour. By how much should the speed be increased so that 2 hours of traveling time will be saved? देखो distance between two town is covered in 7 hours at the speed of 50 kilometer per hour.
तो अपन को देखो इस बार भी Distance कांस्टेंट दिया है, ठीक है। Distance अगर कांस्टेंट दिया है तो time का रेशियो अपन निकाल सकते हैं। आप बोलो सर बिल्कुल निकाल सकते हैं। यहाँ सेवन आवर्स लग रहे हैं और यहाँ अपन को कितने आवर्स लगाने हैं, आप बोलो सर सेवन आवर्स से, so that two hours of travelling will be save. दो आवर कम लग जाए मतलब पाँच घंटे लग जाए, सेवन रेशियो फाइव, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, दो आवर कम लगने चाहिए। तो speed का रेशियो क्या हो जाएगा, इसका रिवर्स, ये पाँच इधर आ जाएगा, ये सात इधर आ जाएगा, ठीक है। पाँच का मतलब पचास दिया है तो सात का मतलब क्या हो जाएगा, सत्तर किलोमीटर पर आवर। मतलब सत्तर किलोमीटर पर आवर की speed से अगर वो चलेगा तो उसको दो घंटे कम लगेंगे, पाँच घंटे में पहुंच जाएगा, ठीक है, आसानी से हो गया। आगे देखो question number sixteen, the distance between two station A and B is दो सौ kilometre. A train runs from A to B at पचहत्तर kilometre per hour while other train run B to A at eighty five kilometre per hour. What will be the distance between two train three minute before they meet? Three minute before they meet. देखो Distance टोटल कितना है, आप बोलो सर टोटल Distance है दो सौ किलोमीटर, ठीक है, दो सौ किलोमीटर टोटल Distance है, ठीक है। ए यहाँ से चलना स्टार्ट करती है, बी यहाँ से चलना स्टार्ट करती है, ये ए चल रही, ये चल रही कितने की speed से, सेवेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर की speed से, और ये चल रही कितने की speed से, एट्टी फाइव किलोमीटर पर आवर की speed से, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा अपन से क्या पूछा, three minute before they meet. अब ये पॉइंट पे मिल रहा है मान लो, तो तीन मिनट पहले ये ट्रेन यहाँ कहीं होगी, तीन मिनट पहले यहाँ ट्रेन होगी, तीन मिनट में ये Distance इतना कवर कर लेगी, तीन मिनट में ये Distance इतना कवर कर लेगी। आप बोलो सर ठीक है, तो तीन मिनट में ये ट्रेन कितना Distance कवर करती है वो अकेला निकालना है अपन को। तो तीन मिनट में Distance कितना कवर करती है, आप बोलो सर तीन मिनट में Distance कितना कवर करती है, डी time है तीन मिनट, मिनट को आवर में कन्वर्ट करना है तो साठ से डिवाइड, और speed है अपने पास सेवेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर, तो ये इधर आ जाएगा, क्या हो जाएगा थ्री बाई सिक्सटी, ठीक है। तो ये ट्रेन तीस मिनट तीन मिनट में बारह पंजे साठ और पाँच एकम पाँच पच्चीस पचम पच्चीस पंद्रह पॉइंट पचहत्तर, ठीक है, तीस चौको बारह, पंद्रह बाई चार किलोमीटर का Distance ये कवर करेगी तीन मिनट में, और तीन मिनट में ये कितना Distance कवर करेगी, तो आप बोलो सर इसको भी ऐसे ही निकालेंगे, पचासी थ्री बाई सिक्सटी इसका Distance आ जाएगा, ये डी वन मान लिया अपन ने, ये डी टू हो गया, इसको काट लो तो सत्रह पंच पचासी, बारह पंजे साठ, तीस चौको बारह, इसका आ गया सत्रह बटे चार। दोनों मिलके कितना Distance कवर करेंगे, पंद्रह और सत्रह, बाईस यूनिट, बाईस बटे चार, सात पाँच बारह के दो, एक और एक दो और एक तीन, बत्तीस यूनिट आएगा ना, और चार आठ है बत्तीस। टोटल आठ किलोमीटर का Distance उन दोनों को मिलने से पहले रहेगा। यही अपन से पूछा कि दोनों ट्रेनों को मिलने से पहले दूरी क्या थी, तो आठ किलोमीटर अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अपन ने क्या निकाला कि ये ट्रेन कितने तीन मिनट में कितना कवर करेगी, ये ट्रेन तीन मिनट में कितना कवर करेगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, two trains are running on parallel tracks in the same direction at a speed of eighty kilometre per hour and ninety kilometre per hour. देखो दोनों एक ही डायरेक्शन में चल रही हैं, ठीक है, ये एट्टी से चल रही है, नाइन्टी से चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। The train cross each other at three minute. देखो time equals to distance upon speed, time दिया थ्री मिनट का, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। Distance कितना है, तो आप बोलो सर Distance हो जाएगा, अगर दोनों क्रॉस करने की बात हो रही है तो दोनों की लेंथ के बराबर, इसमें से एक की लेंथ दी है अपन को दो सौ तीस मीटर, दूसरे की लेंथ मान ली अपन ने एल, ठीक है। Time कितना लगा, Time थ्री मिनट का लगा, इसको भी सेकंड में कन्वर्ट कर लेते हैं क्योंकि ये मीटर में दिया, इसको सेकंड में कन्वर्ट कर लो। Speed क्या हो जाएगी, तो आप बोलो सर दोनों सेम डायरेक्शन में कर रहा है तो speed आ जाएगी दोनों की माइनस करके टेन किलोमीटर पर आवर। इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना मतलब फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा टू थर्टी प्लस एल बराबर three into sixty into ten into five upon eighteen, three six जा एटीन, सिक्स से ये कट जाएगा टेन बार में, तो एल इक्वल्स टू क्या आ जाएगा five hundred minus two thirty, जो कि क्या हो जाएगा टू सेवेंटी मीटर। ये ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर, ठीक है। आगे देखो question number eighteen, a two two forty metre long train crosses three sixty metre long tunnel in thirty second, what is the speed of train? Speed equals to distance upon time. इतनी लंबी ट्रेन है, इतना Time इसमें लगा है। आप बोलो सर ठीक है, दोनों को जोड़ दो, दोनों को जोड़ोगे तो कितना आएगा दो सौ और तीन सौ, पाँच सौ और एक छः सौ मीटर पर सेकेंड। लेकिन speed अपन से पूछिए किलोमीटर पर आवर में, तो इसको क्या करना पड़ेगा एटीन बाय फाइव से मल्टीप्लाई, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ये जीरो से ये जीरो कट गए, थ्री सिक्स से एटीन, फाइव से ही कट जाएगा ट्वेल्व Time में, तो एस इक्वल्स टू आ गई सेवेंटी टू किलोमीटर पर आवर, ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर। आगे देखो question number one, A and B run on a circular path of perimeter this at different speed. If they started same time from the same place but run in opposite direction. देखो एक सर्कुलर पाथ पर रन कर रहा है, एक इस साइड जा रहा है, दूसरा इस साइड जा रहा है, ठीक है।
ठीक है, they meet first time in three minute, if the speed of B is this then what is the speed of A. देखो पहली बार वो कितने में मिलते हैं, तीन मिनट में मिल रहे हैं, अपन को speed ऑफ बी बतानी है। ठीक है, बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं, टोटल Distance कितना है बारह सौ, तो speed equals to distance upon time सबको पता है। ठीक है, speed पहले की कितनी है, देखो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, घूम कर ले दे के दोनों को आना तो एक दूसरे के पास ही है, मतलब दोनों की speed क्या हो जाएगी, जुड़ जाएगी। इसकी कितनी है टेन पॉइंट एट, दूसरे की मान लेते हैं अपन speed एक्स मान लो। ठीक है, Distance है अपने पास बारह सौ मीटर, ये टोटल Distance दोनों को मिलकर कवर करना है। Time कितना लगा थ्री मिनट, ये मीटर में है, speed दी है किलोमीटर पर आवर में, सबकी यूनिट गड़बड़ दी है, और अपन से speed किलोमीटर पर आवर में पूछी है। ठीक है, तो इस मीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट करना है, मतलब हज़ार से डिवाइड वन पॉइंट टू हो जाएगा। ठीक है, Time दिया है मिनट में थ्री मिनट, इसको आवर में कन्वर्ट कर लो, डिवाइड बाय सिक्सटी करेंगे वो ऊपर आ जाएगा। ठीक है, ये तीन से कट गया पॉइंट चार और ये पॉइंट से ये जीरो कट गई, तो चार छिंग चौबीस, ये चौबीस आ गया। टेन पॉइंट एट माइनस कर दो इसमें से, टेन पॉइंट एट माइनस करेंगे कितना बचेगा, आप बोलो सर इसमें से टेन पॉइंट एट माइनस करेंगे सबसे पहले पॉइंट टू, एक ही ऑप्शन में दिख रहा है, ये अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तीन में से जीरो गया तीन बचे और दो में से एक गया एक बचा, एक्स कितना आ गया तेरह पॉइंट दो किलोमीटर पर आवर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, the length of two trains are three eighty metre and two twenty metre, the faster of these two trains takes twenty minute twenty second to overtake the other train when the travelling in same direction, and train takes twelve second to cross each other when travelling opposite direction. What is the speed of train? देखो भैया, अगर सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं तो speed क्या हो जाएगी, आप बोलो सर अगर इसकी speed, पहली ट्रेन की speed एक्स वन मान लो, दूसरे की एक्स टू मान लो, तो x one plus x two. ठीक है, और यदि अपोजिट डायरेक्शन में चल रही है तो speed क्या हो जाएगी, x one minus x two, sorry गलत बोल दिया, अगर ये हो जाएगी किसकी, सेम डायरेक्शन की, नहीं अपोजिट डायरेक्शन की, ठीक है, और ये हो जाएगी क्या सेम डायरेक्शन की। ठीक है, सेम डायरेक्शन में क्या हो जाता है अपोजिट, देखो सेम डायरेक्शन में speed क्या होती है सब्ट्रैक्ट होती है, और अपोजिट डायरेक्शन में क्या होता है speed जुड़ जाती है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब अपन को एक चीज़ पता है, क्या पता है कि Distance कांस्टेंट है। अगर Distance कांस्टेंट है तो Time का रेशो और speed का रेशो दोनों इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होंगे। Time का अपने पास रेशो निकाल सकते हैं, ये बीस है ये बारह है, बीस बारह का रेशो क्या हो जाएगा, आप बोलो सर बीस का मतलब हो जाएगा चार पंजे बीस, पाँच चार से कट जाएंगे दोनों तीन, ठीक है। आप बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं, ये सेम डायरेक्शन का आ रहा है, ये अपोजिट डायरेक्शन का आ रहा है, ठीक है। सेम डायरेक्शन में speed क्या हो जाएगी, आप बोलो सर ये हो जाएगा थ्री रेशियो फाइव, तो ये क्या आ गया अपने पास थ्री यूनिट, मतलब सेम डायरेक्शन का x minus x two, x one minus x two, और अपोजिट डायरेक्शन में मतलब x one plus x two, ठीक है। अब बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं, रेशियो निकल गया, अब अब इसकी ज़रूरत नहीं है। अब अपने पास फॉर्मूला है, कौन सा फॉर्मूला है, speed equals to distance upon time, ठीक है। Distance कितना है तो दोनों का Distance लगा लो तीन सौ अस्सी, time कितना लग रहा है आप बोलो सर बीस सेकंड लग रहा है, इसको काट लो, तीन सौ अस्सी नहीं टोटल Distance छः सौ हो जाएगा ना, दोनों को जोड़ेंगे तो ये जीरो ये आ जाएगा तीस, ठीक है। यहाँ पे क्या speed रखी है अपन ने, सेम डायरेक्शन वाली, सेम डायरेक्शन वाली speed है क्या, आप बोलो सर तीन यूनिट, तो तीन यूनिट का मतलब तीस आ गया, तो एक यूनिट का मतलब आ गया दस, ठीक है। अपन से क्या पूछा, फास्टर ट्रेन की speed, देखो x one plus x two की वैल्यू थ्री है, x one minus x two की value, x one minus x two की वैल्यू थ्री है, x one plus x two की वैल्यू फाइव है। तो आप बोलो सर ये वन और फोर है, मतलब फोर और वन है, फोर माइनस वन थ्री हो जाएगा, फोर प्लस वन क्या हो जाएगा फाइव हो जाएगा। तो एक्स वन क्या है फोर, और अपन से पूछा ज़्यादा वाला, तो फोर यूनिट की वैल्यू पता नहीं कितनी हो जाएगी, चालीस। लेकिन ये तो मीटर पर सेकंड में आई, क्योंकि देखो ये सेकंड में है ये मीटर में, अपन से पूछा किलोमीटर पर आवर में, तो इसको किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट कर लो। कैसे करेंगे आप बोलो सर अठारह बटे पाँच से डिवाइड कर लो, पाँच से ये कट जाएगा, पाँच अट्ठे चालीस और आठ अठाइयाँ चौंसठ, मतलब अठारह अट्ठे एक सौ चवालीस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है अपने सामने, क्या बोल रहा है, train P and Q running same direction on parallel tracks with the speed of x kilometre per hour and ninety kilometre per hour, ठीक है। The faster train passes a man sitting in the slower train in thirty second, the length of Q is this, what is the value of x. सबसे पहले तो देखो क्वेश्चन समझो क्या बोल रहा है कि एक ट्रेन है एक दूसरी ट्रेन है, इस ट्रेन में बैठा हुआ एक आदमी उस आदमी को पास कर रही है दूसरी ट्रेन, ठीक है, ये पी और ये क्यू, तो इसको कितना Distance कवर करना पड़ेगा आप बोलो सर ट्रेन की लेंथ के बराबर, मतलब क्यू की लेंथ कितनी दी है अपन को दो सौ पच्चीस मीटर, इतना Distance कवर करना पड़ेगा। अगर ये चीज़ समझ में आ गई तो क्वेश्चन खत्म हो गया। ये Distance हो गया दो सौ पच्चीस मीटर। Speed क्या आएगी तो आप बोलो सर दोनों सेम डायरेक्शन में चल रही है, मतलब speed क्या हो जाएगी माइनस हो जाएगी। बड़ा कौन सा है नाइन्टी, तो ninety minus x upon x, ये किलोमीटर पर आवर में इसको मीटर पर सेकंड में करेंगे मतलब फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इक्वल्स टू time, time दिया अपन को थर्टी सेकेंड, सब मीटर और पर सेकंड में आ गया, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। पाँच से ये कट जाएगा, पाँच चौको बीस, पचम पच्चीस, ठीक है, अठारह ये तो देखो इसको इस साइड ले जाओ, thirty into ninety minus x multiply by eighteen equals to forty five, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इसको काट लो तो सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स थ्री जा एटीन, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं फाइव बाय थ्री से, ये क्या बचा फाइव बाय थ्री, ठीक है, या फाइव से इसको और काट लो, फाइव नाइन या फोर्टी फाइव, ठीक है। तो अब तो क्वेश्चन खत्म ही होगा। वन बाय थ्री से मल्टीप्लाई करना है दोनों में अंदर, या वन बाय थ्री से क्या मल्टीप्लाई करना है, नाइन्टी माइनस एक्स, इस थ्री से इस साइड मल्टीप्लाई कर दो, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस इसमें से माइनस करो, sixty three equals to x आ जाएगा। डी ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर, ठीक है। आगे देखो question number four, a train takes one hours twenty minute to travel between P to Q. If it is two by seven of usual speed, how long it will take to travel between P and Q. देखो ये P और Q के बीच में Distance सेम है, और Distance सेम है तो speed और time का रेशियो अपन आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। पहले speed मान लो कितनी, देखो सेवन रेशियो टू दिया है, two by seven of the usual speed, तो यूजुअल speed अपन मान लेते हैं कितनी, सेवन, ठीक है। सेवन अगर यूजुअल speed मान लेते हैं तो सेवन से चल रहा है, अब इसका टू बाई सेवन मतलब टू की speed से चल रहा है, सेवन से सेवन कट गया टू, रेशियो हो गया सेवन रेशियो टू, ठीक है। ये इनिशियल और ये फाइनल, आप बोलो सर ठीक है। तो time का रेशियो क्या हो जाएगा, two ratio seven. Initial time का मतलब दिया अपन को one hours twenty minute, twenty minute का मतलब ट्वेंटी बाई सिक्सटी आवर, ये कट जाएगा वन बाई थ्री, तो ये हो जाएगा one is to one by three, जिसको अपन बोल सकते हैं तीन एकम तीन और एक चार बटे तीन, ठीक है। दो का मतलब चार बटे तीन, तो एक का मतलब दो बटे तीन, तो सात का मतलब आप बोलो सर सात दूनी चौदह बटे तीन, और इसको आवर में कन्वर्ट करना है। और देखो सात इसको काट लो, तीचों को बारह, चार आवर वाला ऑप्शन आएगा, ये ऑप्शन नहीं, ये ऑप्शन नहीं है, ठीक है। बचे कितने, टू बाई थ्री, और टू बाई थ्री का मिनट में मतलब क्या हो जाएगा, सिक्सटी से मल्टीप्लाई करके निकालो तो ये हो जाएगा बीस चौको चालीस, फोर आवर फोर्टी मिनट। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, सी ऑप्शन दिख रहा है, ये अपना करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फाइव है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, a car and a bus travelling in the same direction. ठीक है, at seven thirty car travelling at a speed of seventy two kilometre per hour was four point two kilometre behind the bus. देखो भैया यहाँ बस है, इससे पीछे है चार पॉइंट दो किलोमीटर, ठीक है, और एट पंद्रह पे इधर पहुंच जाती है कितनी, फिफ्टीन पॉइंट एट किलोमीटर पर आगे। ठीक है, टोटल Distance कितना है यहाँ से लेके यहाँ तक, तो आप बोलो सर ये टोटल Distance है बीस किलोमीटर। ठीक है, और ये Distance बीस किलोमीटर किसके रिलेटिव में है, बस के रिलेटिव में है। ठीक है, ये बात क्लियर है। आप बोलो सर ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर देखो अपन से क्या पूछा, what is the ratio of the speed of bus and car, इनका रेशियो पूछा है। तो पहले अपन को निकालनी पड़ेगी speed. देखो रिलेटिव का क्वेश्चन है, इसको ध्यान से समझना। रिलेटिव Distance की बात करें कितना है, तो आप बोलो सर रिलेटिव Distance है बीस किलोमीटर। रिलेटिव Time भी गिवन है अपन को सेवन थर्टी से एट फिफ्टीन, टोटल कितने हुए forty five minute. Forty five minute इसको आवर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, साठ से डिवाइड करेंगे जो ऊपर चला जाएगा। रिलेटिव speed क्या हो जाएगी, आप बोलो सर रिलेटिव speed वैसे भी कार की ज़्यादा है सेवेंटी टू माइनस बस की एस मान लो। ठीक है, ये रिलेटिव speed हो गया, अपन ने रिलेटिव speed निकाल ली, रिलेटिव Distance और रिलेटिव Time तीनों निकाल ली, और तीनों किलोमीटर पर सेकंड में, किलोमीटर पर आवर में है। ठीक है, यहाँ से सॉल्व कर लो तो देखो पाँच नाम पैंतालीस, पाँच चौको बीस, तीन तिरका नौ, बीस तिया साठ, ठीक है, बीस चौको अस्सी बटे तीन, ये आ गया। एस इस साइड आ जाएगा, ये इस साइड पहुंच जाएगा, बहत्तर तिया कितना हो जाएगा, तो आप बोलो सर तीन दो नीचे सात तिया इक्कीस, दो सौ सोलह माइनस अस्सी upon three equals to S आ गया। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अस्सी में से दो सौ सोलह माइनस करेंगे ये आ जाएगा छः, और इधर इक्कीस में से आठ जाएंगे तीन, तेरह, दो और एक तीन है ना, एक सौ छत्तीस बटे तीन, ये speed ऑफ किसकी आ गई, बस की आ गई। अपन को दोनों का रेशियो चाहिए, मतलब seventy two ratio one thirty six upon three इस साइड भेज दो। ठीक है, काट लो इनको, तो देखो ये कट जाएगा सबसे पहले तो आठ नाम बहत्तर और आठ से कट जाएगा ये आठ एकम आठ बचेगा पाँच, आठ सात छप्पन। ठीक है, नौ तीन सत्ताईस रेशो सेवनटीन अपना करेक्ट आंसर हो गया। कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, ये ऑप्शन में दिख रहा है, ये अपना करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, एक covered a distance of 240 kilometre at a certain speed, his speed has been 8 kilometre less than the time taken would have been one hour more for covering the same distance, how much time will he take to cover this distance. ठीक है, देखो क्वेश्चन बहुत आसान है, इसको करने का तरीका जो है बिल्कुल आसान है। 240 है ना, डाटा आसान सा दिया, अपन इसको कैसे करेंगे। आपको एक फॉर्मूला पता है क्या, speed इंटू Time बराबर Distance होता है। ठीक है, Distance है 240, तो speed इंटू टाइम के अपन को ऐसे फैक्टर करने, कैसे फैक्टर कि देखो आठ का डिफरेंस हो किसमें, speed में, ठीक है, और टाइम में कितने का डिफरेंस हो, एक का डिफरेंस हो। मतलब मैं बोलना चाह रहा हूँ कि speed यहाँ पे अगर एस थी तो एस माइनस एट हो गई, और टाइम टी लग रहा था टी प्लस वन हो गया, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके भी क्या आना चाहिए, दो सौ चालीस ही आना चाहिए। आप बोलो सर ठीक है, ये तो आप बोल रहा है, लेकिन फैक्टर कैसे करना है। तो देखो आप बोलो सर यहाँ करते हैं अपन चालीस इंटू पाँच, चालीस इंटू छः, चालीस छिक्का चार सिंह चौबीस, दो सौ चालीस आ गया, ठीक है। यहाँ करो अड़तालीस इंटू पाँच, अड़तालीस पंजे दो सौ चालीस हो गया। बोलो सर ठीक है, इन दोनों में गैप कितने का है? आप बोलो सर इन दोनों में आठ का गैप है और इन दोनों में एक का गैप है, और यही फैक्टर अपन को चाहिए थे, ठीक है। अगर ये बात समझ में आ गई तो क्वेश्चन खत्म हो गया। ओरिजिनल speed कितनी आ गई, अड़तालीस किलोमीटर पर आवर। Distance कितना चलना है, चार सौ अस्सी, चार सौ अस्सी किलोमीटर Distance अड़तालीस की speed से चलना है, कितना टाइम लगेगा, टेन आवर्स का टाइम लगेगा। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर, ठीक है। ये समझने वाली चीज़ थी, आगे कोई दिक्कत नहीं। आगे देखो question number two, the ratio of the distance between two places A and B is the distance between places B and C is three ratio five. देखो ए से बी के बीच में, या फिर अपन Distance का रेशो दिया है, ठीक है, क्या दिया है रेशो थ्री रेशो फाइव। आप बोलो सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, Distance का रेशो दिया। A man travel from A to B with speed of x kilometre per hour and B to C with the speed of पचास किलोमीटर पर आवर। ये ए टू बी का Distance दिया है, ये बी टू सी का Distance दिया है, ठीक है। तो ये एक्स किलोमीटर पर आवर की speed से चलता है और यहाँ चलता है पचास किलोमीटर पर आवर की speed से, ठीक है। If the average speed of the entire journey is this, मतलब चालीस किलोमीटर, Average speed चालीस किलोमीटर पर आवर, ठीक है। Average speed कैसे निकालते हैं आप बोलो सर, Average speed निकालने का फॉर्मूला होता है total distance upon total time, ठीक है। Total distance upon total time, total distance कितना, तीन और पाँच आठ यूनिट। टोटल टाइम कितना लग रहा है, Average speed अपन को दी है ना चालीस किलोमीटर, तो टोटल टाइम यहाँ से निकाल लेंगे। टोटल टाइम यहाँ से निकालो, क्या आ जाएगा, ये एवरेज speed दी है ना, speed का रेशियो है, तो यहाँ टोटल Distance रख लेते हैं अपन, या फिर एक काम करते हैं अपन Distance मान लेते हैं। क्या Distance मान लेते हैं, तीन और पाँच आठ का मल्टीपल जो चालीस से भी कट जाए पचास से भी कट जाए, तो आप बोलो सर चार सौ मान लो, चार सौ मान लिया अपन ने टोटल Distance, ठीक है, चार सौ मान लिया, बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं, मानने में क्या जा रहा है, चार सौ मान लिया। चार सौ अगर टोटल Distance है, इसको तीन और पाँच के रेशो में बांटो तो आठ पंजे चालीस, मतलब एक यूनिट का मतलब क्या हो गया पचास, तो पाँच यूनिट का मतलब कितना हो गया टू फिफ्टी, और तीन यूनिट का मतलब हो गया वन फिफ्टी, ठीक है। अब देखो चालीस किलोमीटर चलने, चालीस की एवरेज speed आ रही, टोटल time कितने का लगेगा, तो आप बोलो सर यहाँ से आ रहा है time टेन आवर्स का, यहाँ से time कितने का आ रहा है पाँच आवर्स का, तो यहाँ से time कितने का आना चाहिए, आप बोलो सर पाँच आवर्स का यहाँ से आना चाहिए, अगर यहाँ पाँच घंटे लगे और टोटल दस घंटे हो रहा है तो यहाँ भी पाँच घंटे का आना चाहिए, मतलब speed क्या होगी, एक्स की वैल्यू आ गई तीस किलोमीटर पर आवर। अगर तीस किलोमीटर पर आवर की speed होती तो इसको भी पाँच घंटे लगते, ठीक है। अपन से क्या पूछा है, एक्स माइनस टेन और x plus one, x minus ten कितना हो जाएगा thirty minus ten ratio thirty plus one, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा बीस रेशो इकतीस। कोई दिक्कत इसमें? कोई दिक्कत नहीं। अच्छा इसको ऑप्शन से भी कर सकते थे, अगर अपन इसको लास्ट में देख ये देख लेते ना तो इसको ऑप्शन से बहुत आसानी से कर सकते थे। क्यों? क्योंकि देखो ये x माइनस टेन है और ये x प्लस वन है, ये दूसरी नंबर की संख्या बड़ी होनी चाहिए, इस ऑप्शन में, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, तो ये दो अपने आंसर हट गए, ठीक है। अच्छा दोनों में गैप कितने का आप बोलो सर, दोनों में गैप है ग्यारह का, यहाँ ग्यारह का गैप है नहीं है, तो एक ही आंसर बच रहा है, ये अपना करेक्ट आंसर होगा। मतलब अगर यहाँ देख लेते अपन तो इसको सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं होती, डायरेक्ट आंसर टिक कर सकते थे, क्योंकि ऑप्शन बहुत गलत सेट करे इसने, है ना, ठीक है। आगे देखो question number three, A student goes to school at a speed of five is to one by two kilometer and return at a speed of this. He takes four is to three by four entire journey, total distance covered by. देखो टोटल Distance अपन से पूछा है, अपन को एक फॉर्मूला पता है क्या, S one into S two, S one into S two upon S one plus S two into total time equals to क्या होता है, Distance. ये फॉर्मूला सबको पता है, ये फॉर्मूला पता है तो बस इसमें रख देते हैं, क्वेश्चन खत्म। एस वन कितना है, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, ग्यारह बटे दो, एस टू है चार अपॉन ग्यारह और आठ उन्नीस बटे दो, और टोटल time कितना लगा, चार चौको सोलह और तीन उन्नीस बटे चार।
ये आ गया अपने पास Distance, ठीक है, अपन सब यही पूछा है, यही पूछा है ना। Then the journey total distance covered by student. अच्छा टोटल Distance पूछा है तो ये Distance जाने का या आने का दोनों में से कोई सा मान लो, चार से ये चार कट गया, ये दो से ये दो कट गया, ग्यारह आ गया, Distance आ गया अपने पास ग्यारह, लेकिन उसने टोटल ग्यारह Distance कवर नहीं किया। अब बोलो सर क्यों नहीं किया, ग्यारह ही तो किया है, फॉर्मूला सर ग्यारह। देखो भैया ग्यारह गया, वो ग्यारह वापस भी तो आया ना, तो टोटल Distance जो होगा वो बाईस किलोमीटर होगा, क्योंकि जाए गया भी और वापस भी लौट के आया, ठीक है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं। आगे देखो question number four, the driver of a car which is travelling at a seventy five kilometre per hour located अस्सी metre ahead of him same direction, after fifteen second he find that, ये वही रिलेटिव speed का क्वेश्चन अभी किया था अपन ने। देखो speed equals to distance upon time, ठीक है। अब बोलो सर ठीक है, रिलेटिव speed क्या हो जाएगी, पचहत्तर इसकी ज़्यादा है उसकी मान ली अपन एस है, ठीक है। टोटल Distance कितना कवर किया, तो आप बोलो सर अस्सी मीटर पीछे था, अब चालीस मीटर आगे हो गया, अस्सी और चालीस के बीच में डिफरेंस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा। देखो ये पॉइंट से अस्सी मीटर पीछे था, अब चालीस मीटर आगे हो गया, तो आठ चार एक सौ बीस मीटर, लेकिन मीटर से काम नहीं चलेगा क्योंकि इसको अपन को करना पड़ेगा किलोमीटर में, किलोमीटर में कवर करना पड़ेगा, तो ये टेन की पावर थ्री से मल्टीप्लाई या अपॉन थाउजेंड कर दो, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ये किलोमीटर में होगा क्योंकि ये किलोमीटर पर आवर में दी और अपन से किलोमीटर पर आवर में पूछा, सब किलोमीटर में। Time कितने का लगा, पंद्रह सेकंड का, तो पंद्रह सेकंड को अपन को कवर करना पड़ेगा, या ये मीटर किलोमीटर पर सेकंड है ना, तो इसको फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दो, किलोमीटर ये मीटर पर सेकंड है, इसको किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना है तो एट्टीन बाई फाइव से मल्टीप्लाई हुआ, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखो पाँच से ये कट जाएगा, पाँच दूनी दस, पाँच चौको बीस, ठीक है, तीन से ये कट जाएगा, तीन पाँच छः पंद्रह, तीन छः अठारह, ठीक है, चौबीस छः का कितना हो जाएगा, एक सौ चवालीस बटे पाँच, और ये एस उस साइड चला जाएगा, ये पचहत्तर में से माइनस होगा, तो सेवेंटी फाइव माइनस एक सौ चवालीस बटे पाँच इक्वल्स टू एस आ जाएगा। कर लेते हैं इसको कैलकुलेट, तो पच पचम पच्चीस और सात पंज पैंतीस और दो सैंतीस, ठीक है, माइनस एक सौ चवालीस, ये बचेगा एक, ये बचेगा तीन, ये बचेगा दो, दो सौ इकतीस बटे पाँच, ठीक है, इसको दो से मल्टीप्लाई करके दो से डिवाइड कर दो तो आंसर इजी आ जाएगा, दो छः चार, एक के बाद पॉइंट लगा दो, फोर्टी सिक्स पॉइंट टू अपना करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है।
आगे देखो question number five. Question number five क्या बोल रहा है, the distance between two places A and B is 140 kilometre. Two car X and Y start simultaneously from A to B respectively. देखो भैया पॉइंट ए है, पॉइंट बी है, एक कार एक्स यहाँ से स्टार्ट करती है, एक कार वाई यहाँ से स्टार्ट करती है, ठीक है, साइमल्टेनियसली स्टार्ट कर रहा है। Distance बिटवीन कितना दिया है, 140 kilometre. If they move in same direction they meet after 7 hours. If they move towards each other they meet after 1 hours. What is the speed of car Y? अरे यार ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो भैया अगर सेम डायरेक्शन में मूव करेंगे Distance क्या हो जाएगा, आप बोलो सर Distance छोड़ो speed की बात करो, speed हो जाएगी, सेम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो एक्स बड़ी कौन सी है, यहाँ पे दिया है, if car Y its speed more than car X, मतलब वाई बड़ा है तो वाई माइनस एक्स हो जाएगा सेम डायरेक्शन में चलने पे। रिलेटिव speed, रिलेटिव Distance कितना है 140 किलोमीटर, ठीक है, अपोजिट डायरेक्शन सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं तो ये भी है ना इस साइड चलेगी, रिलेटिव Distance हो गया 140। Time कितना लग रहा है आप बोलो सर 7 आवर्स, ठीक है, तो ये कट जाएगा सात दूनी चौदह, बीस मिनट या बीस आ गया अपने पास, ठीक है, किलोमीटर पर आवर में ये। और अगर दोनों अपोजिट डायरेक्शन चल रहे हैं तो speed जुड़ जाएगी, Distance 140 है, Time कितना लग रहा है 1 आवर, मतलब ये 140 ही हो गया। अब अपन को क्या निकालना है, what is the speed of car Y, car Y की speed निकालनी है, दोनों को जोड़ दो, दोनों को जोड़ेंगे टू वाई और इधर से जाएगा 160, वाई इक्वल्स टू क्या जाएगा 80, ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर। आगे देखो question number 6, X and Y travel at a distance 90 kilometre each such that Y is greater than X. ये काम की चीज़, Y greater than X. The sum of their speed is 100 kilometer. If the total distance, total time taken by both is three four three hours forty five minute को कन्वर्ट कर लो 60 में, पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह चौको साठ, थ्री बाई फोर मतलब चार तीन बारह और तीन पंद्रह बटे चार आवर, ठीक है, ये भी अपन ने कन्वर्ट कर लिया। The ratio of the speed, देखो अपन को क्या दिया है, अपन को सम दिया है, सम ऑफ speed का सम, ठीक है, एक्स रेशियो वाई दिया है कितना, आप बोलोगे सर एक्स प्लस वाई दिया है 100 किलोमीटर, ठीक है, ठीक है। X and Y travel a distance 90 kilometre each, speed Y is greater than speed X, sum of their speed is 100 kilometre per hour, और time taken by both दोनों ने time कितना लिया, तो देखो time कैसे निकालेंगे आप बोलो सर Distance अपॉन speed, ये 90 किलोमीटर चली एक्स की speed से, ये ये भी 90 किलोमीटर चली वाई की speed से, और इसको टोटल time कितना लगा पंद्रह बटे चार घंटे। ठीक है, बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं, पंद्रह से ये कट जाएगा, पंद्रह छक्के नब्बे, पंद्रह छक्के नब्बे, छः कॉमन ले लिया। ठीक है, इधर वन बचेगा, इधर भी वन बचेगा, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। LCM लेंगे, LCM लेंगे तो ऊपर इधर वाई आएगा, इधर एक्स आ जाएगा, और नीचे बचेगा क्या एक्स इंटू वाई। ठीक है, एक्स इंटू वाई, इधर बचा वन। तो देखो छः चौक एक्स प्लस वाई की वैल्यू सौ अपन को पता ही है, छः चौक को चौबीस सौ इक्वल्स टू एक्स वाई आ गया। अब अपन को दो नंबर ऐसे बताने हैं जिनको जोड़ने पे क्या आना चाहिए, सौ आना चाहिए, और मल्टीप्लाई करने पे चौबीस सौ आना चाहिए। तो आप बोलो सर जोड़ने पे सौ चाहिए और मल्टीप्लाई करने पे चाहिए अपन को चौबीस सौ। तो देखो छः चौक को चौबीस होता है और छः चार दस भी होता है, मतलब साठ चालीस। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। क्या पूछा अपन से, the ratio of speed, ratio पूछा है तो टू रेशो बड़ा कौन सा, बाय बड़ा भैया, बाय बड़ा, मिस्टेक यहीं तो हो जाती। वैसे तो आंसर टू रेशो थ्री दिया, थ्री रेशो टू दिया ही नहीं है। ये सिक्स है, ये फोर है, तो टू रेशो थ्री अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखो question number one. Question number one है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा, a two forty metre long train overtake a man walking at a six kilometre per hour in the same direction in nine second. How much time will it take to pass three seventy two metre long tunnel with the same speed? देखो क्वेश्चन आसान है, मैन चल रहा है सिक्स किलोमीटर पर आवर की speed से, ट्रेन की speed मान ली अपन ने टी, ट्रेन की speed टी मान ली, रिलेटिव speed का कॉन्सेप्ट है क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं तो इसकी speed कम हो गई, माइनस कर देंगे, कितनी है सिक्स किलोमीटर पर आवर में, मीटर पर सेकंड में करेंगे फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई। ठीक है, Distance कितना कवर करेगा, तो आप बोलो सर ट्रेन को अगर आदमी पार करना है तो ट्रेन की लंबाई के बराबर पार करेगा। ठीक है, time कितना लगा नौ सेकंड का, छः से ये कट गया तीन बार में और ये कट गया तीन से, तीन तिरका नौ, तीन आठ चौबीस, तो time बराबर क्या आ गया अस्सी बटे तीन प्लस इधर से बचा पाँच बटे तीन, ये हो गया टोटल पचासी बटे तीन। ये क्या आ गई ट्रेन की speed आ गई पचासी बटे तीन मीटर पर सेकंड। ठीक है, अब उसको तीन सौ seven three seventy two metre distance cover करना है, मतलब थ्री सेवेंटी टू मीटर लंबा टनल क्रॉस करना है। तो आप बोलो सर टनल की लेंथ और उसकी लेंथ के बराबर Distance कवर करेगा, time निकालना है अपन को, इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी, टोटल Distance कितना हो जाएगा सात चार ग्यारह और तीन दो पाँच और एक छः, छः सौ बारह। Speed है पचासी बटे तीन मीटर पर सेकंड। ठीक है, बटे तीन मतलब तीन ऊपर भेज दो, सत्रह से कट जाएगा सत्रह वन पचासी, सत्रह से कट जाएगा सत्रह तीन इक्यावन बचेगा दस, सत्रह छिक्का एक सौ दो, ठीक है, छत्तीस आ गया, छत्तीस इंटू तीन और बटे पाँच है, तो एक काम करो दो से मल्टीप्लाई दो से डिवाइड कर दो, छत्तीस इंटू छः हो जाएगा दो सौ सोलह बटे दस, जो कि हो जाएगा क्या ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो question number two, a train running forty is to one by two kilometre per hour take twenty four second to cross a pole, how much time will it take to pass a four fifty metre long bridge. ठीक है, एक पोल को क्रॉस करने में उसको कितना टाइम लगता है, आप बोलो सर चौबीस सेकंड लगते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसको इस ब्रिज को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा, देखो क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, चौबीस सेकंड उसको लग रहा है खुद की दूरी तय करने में, ठीक है। अपन इस टाइप के क्वेश्चन कैसे करते हैं टाइम निकालने के लिए, देखो खुद की दूरी जो कि ट्रेन की दूरी टी है, ठीक है, प्लस ब्रिज की दूरी कितनी है चार सौ पचास मीटर, दोनों को speed से डिवाइड करेंगे, इसकी speed से डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो ये क्या आ गया टाइम अपॉन speed, ये टाइम अपॉन speed नहीं Distance अपॉन speed, क्या आ गया टाइम जो अपन को क्वेश्चन में गिवन है ऑलरेडी। आप बोलो हाँ सर ठीक है, तो इसको डायरेक्ट ऐसे ही रख दो, यहाँ चार सौ पचास मीटर को चलना है, speed अपन को पता ही है, सेकंड में पूछा है तो इस किलोमीटर पर आवर को सेकंड में कन्वर्ट कर लो, चालीस दूनी अस्सी और एक इक्यासी बटे दो क्या है kilometre per hour, metre per second में कन्वर्ट करेंगे तो क्या आएगा फाइव बाई एटीन, नौ नाम इक्यासी, नौ दूनी अठारह, ठीक है, पाँच से पाँच नाम पैंतालीस से ये कट गया दस बार में, और दस दूनी ये दो दूनी चार, तो ये हो गया चालीस। टोटल सॉल्व करने पे आ गया चालीस, चालीस और बीस साठ और चार चौंसठ सेकंड लगेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, a train is to cover three seventy kilometre at a uniform speed, मतलब एक समान चाल से चलती हुई ट्रेन को तीन सौ सत्तर किलोमीटर की दूरी तय करनी है। After running hundred kilometre the train could run at a speed of five kilometre per hour less, मतलब तीन सौ सत्तर उसको टोटल चलना है। आप बोलो हाँ सर ठीक है, सौ तक तो वो सही चली, उसके बाद उसकी speed पाँच किलोमीटर कम हो गई, ठीक है। अगर ट्रेन की speed अपन एस मान लेते हैं तो एस माइनस फाइव हो गई, ठीक है। Due to some technical fault train got delayed by thirty six minute, what is the normal speed, normal speed बतानी है। देखो टाइम का डिफरेंस दिया अपन को, अगर वो नॉर्मल speed से चली होती तो दो सौ सत्तर किलोमीटर चलने में उसको एस ये टोटल टाइम लगा होता, Distance अपॉन speed टाइम। लेकिन हुआ क्या है, दो सौ सत्तर किलोमीटर उसने एस माइनस फाइव की speed से चला है, तो उसको एक्स्ट्रा टाइम कितना लग गया, छत्तीस मिनट का टाइम लग गया। छत्तीस मिनट क्या होता है, आवर में कन्वर्ट कर लो, साठ से छः तीन छत्तीस, साठ और तीन बटे पाँच, ठीक है, तीन बटे पाँच घंटे का टाइम एक्स्ट्रा लग गया। कोई दिक्कत है इसमें? कोई दिक्कत नहीं। अब इसको सॉल्व करने से अच्छा है कि अपन ऑप्शन रख रख के देख लें। जैसे पहला ऑप्शन अड़तालीस, अड़तालीस माइनस पाँच करेंगे तिरतालीस, कटेगा ही नहीं, ये आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। पैंतालीस माइनस पाँच चालीस, चालीस से अपन चार आ रहा है, अपन को अपन में पाँच चाहिए, ये भी आंसर नहीं हो सकता। चालीस, पैंतीस, पैंतीस में सात आता है, अपन को अपन में पाँच चाहिए, ये भी आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। पचास, पचास माइनस पैंतालीस और इधर बचेगा पचास, ये कट जाएगा। देखो पैंतालीस से पूरा पूरा काटो, कट ही जाएगा, और ये पचास, तो ये देखो सत्ताईस बटे पाँच अपॉन में पाँच आ रहा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको काटो, नौ तीन सत्ताईस, नौ पंजा पैंतालीस, पाँच छक्का तीस, कोई दिक्कत नहीं। क्या बच गया इधर से छः, छः पंजा तीस माइनस सत्ताईस, तीन बटे पाँच आ रहा है इधर से, सेटिस्फाई कर गया, मतलब ये अपना करेक्ट आंसर हो गया डी ऑप्शन, ठीक है। आगे देखो question number four, question number four बोल रहा है a train runs first 75 kilometre at certain uniform speed, next 90 kilometre at average speed of 10 kilometre per hour more than the usual speed. If it takes 3 hours to complete the journey then how much time will take to cover 300 kilometre with normal speed. मतलब अपन को नॉर्मल speed निकालनी है। देखो क्या बोल रहा है, 75 किलोमीटर उसने नॉर्मल speed से चला, एस मान लिया। उसके बाद 90 किलोमीटर उसने एस प्लस टेन की speed से चला और टोटल टाइम लगा उसको 3 आवर्स, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो अपन को देखो यहाँ पे 300 बटे एस दिया है, ठीक है, मतलब एस की वैल्यू क्या हो जाएगी, अपॉन में ऑप्शन रखेंगे तो अपन पहले सरल सरल ऑप्शन रख के देखते हैं। जैसे 5 रखा अपन ने, पाँच छक्का तीस, साठ speed आ रही, 60 इसमें रख के देखो सेटिस्फाई कर रहा है क्या, 60 और ये 70 बन गया, नहीं कटेगा, ठीक है। 5 में काम नहीं हो रहा, अब बोलो सर नहीं हो रहा, 6 रख के देखो तो छः से छः पंजा तीस, साठ नहीं, छः पंजा तीस, पचास आ रही है, तो ये कितना हो जाएगा पचास, और ये पचास दस साठ, साठ, ये जीरो से ये जीरो, थ्री बाय टू, इधर से पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस तिया पचहत्तर, three by two plus three by two total three आ गए। ये अपना करेक्ट आंसर हो गया छः आवर। कोई दिक्कत है इसमें किसी को?
अरे आई समझ में बात की नहीं आई। देखो अपन ने ऑप्शन में अपन से क्या पूछा, 300 किलोमीटर नॉर्मल speed से चलने में कितना टाइम लगेगा। नॉर्मल speed एस है तो 300 किलोमीटर चलने में 300 अपॉन एस टाइम लगेगा। टाइम अपन को आंसर में दिया है तो अपन ने इसको ऐसे कर लिया कि S upon T, time T रख के देखा अपन ने छः आवर्स, तो यहाँ से speed आ गई कितनी, 50 किलोमीटर पर आवर, जो इसकी नॉर्मल speed है। इस 50 को अपन ने यहाँ रख के देखा, अपन ने क्या माना था, ये 90 है, ये एस से चला है और ये एस प्लस टेन से चला है। यहाँ रखा अपन ने 50 एस की जगह और ये 50 और 10 60 हो गया। इसको काटा 0 से 0, ये तीन तिरका नौ, तीन दूनी छः, पच्चीस तीय पचहत्तर और पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस तीय पचहत्तर, पच्चीस दूनी पचास, थ्री बाई टू आ गया, इधर से थ्री बाई टू आ गया, three by two plus three by two total क्या हो जाता है, थ्री हो जाता है, मतलब सेटिस्फाई कर गया। तो ये अपना करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, इसको सॉल्व जिसको करना है वो सॉल्व कर सकता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के, कोई दिक्कत नहीं है। आगे क्या बोल रहा है, a train leaves uniform station A at A M and reach B at twelve noon. A car leaves station at eight thirty A M and reaches station at the same time when train reaches. देखो भैया ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है। ट्रेन यहाँ से लीव करती है और यहाँ तक पहुँच जाती है। ये कितने बजे जाती है, एट ए एम पे। ठीक है, और यहाँ से एक कार चलती है एट थर्टी पे, वो पहुँच जाती है यहाँ कितने बजे, आप बोलो सर ये पहुँचती है बारह बजे, ट्वेल्व पी एम, तो ये भी ट्वेल्व पी एम पे पहुँचेगी। ठीक है, ए एम ए एम, कोई दिक्कत इसमें, कोई दिक्कत नहीं है। फिर क्या बोल रहा है, when the train reaches when they do meet, तो उनसे मीट करने का टाइम अपन से पूछा है। ठीक है, अच्छा ट्रेन को यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना टाइम लगा, तो आप बोलो सर आठ बजे चली और बारह बजे पहुँच गई, टोटल चार घंटे लगे। यहाँ से इसको कितना टाइम लगा, तो साढ़े तीन घंटे लगे। साढ़े तीन का मतलब सेवन बाई टू आवर्स। ठीक है, तो अपन चार और सात से मल्टीप्लाई होने वाला एक नंबर टोटल Distance मान लेते हैं। चार और सात का LCM कितना हो जाएगा, तो आप बोलो सर सात चौको अट्ठाईस, अट्ठाईस अपन ने टोटल Distance मान ली, कोई दिक्कत इसमें किसी को? Distance कितनी मान ली अपन ने, अट्ठाईस। ठीक है, चार और सात का LCM अट्ठाईस Distance मान ली। ठीक है, अब देखो क्या देखो कि ये ट्रेन आठ बजे चलना स्टार्ट करी, ये साढ़े आठ बजे। पहले दोनों को बराबर टाइम पे लेके आओ, बराबर टाइम पे कैसे लाओ, मतलब इसको आधा घंटा चला दो। इसकी speed कितनी हो जाएगी, आप बोलो सर अट्ठाईस किलोमीटर Distance अगर उसने चार घंटे में कवर करी तो इसकी speed हो जाएगी सात किलोमीटर पर आवर। और इसकी speed कितनी हो जाएगी, इसने अट्ठाईस किलोमीटर Distance सात बटे दो घंटे में कवर करी, मतलब आठ किलोमीटर पर आवर, ये इसकी speed हो गई। ठीक है, तो आधे घंटे में ये कितना चलेगी, अगर सात किलोमीटर एक घंटे में चल रही seven by two kilometre, seven by two थोड़ी सी दिक्कत आ रही, तो अपन एक तरीका और है कि इसको आधे घंटे पहले मतलब आठ बजे से चलाना स्टार्ट कर दो। आधे घंटे में ये कितना चलेगी, एक घंटे में अगर आठ किलोमीटर चल रही तो आधे घंटे में कितना चलेगी, आप बोलोगे सर चार किलोमीटर। अब अपने पास दोनों का टाइम सेम हो गया, आठ बजे चल रही है, आठ बजे टोटल Distance कितना हो गया, तो आप बोलोगे सर अट्ठाईस तो पहले था, आपने चार किलोमीटर और बढ़ा दिया तो बत्तीस kilometre total distance. Same time पे चलना स्टार्ट कर रहे हैं तो टाइम भी सेम हो गया, और दोनों एक दूसरे के डायरेक्शन में चल रहे हैं, एक दूसरे के डायरेक्शन में मतलब speed क्या हो जाएगी, जुड़ जाएगी। तो आठ और सात पंद्रह, बत्तीस बटे पंद्रह क्या आ गया, टाइम आ गया। कितना टाइम लगेगा, बत्तीस बटे पंद्रह। इसको आवर में कन्वर्ट कर लेते हैं, आवर में नहीं मिनट में अपन निकालना है ना। तो एक काम करो, पहले तो इसको काटो, पंद्रह दूनी तीस, बचेगा कितना, दो बटे पंद्रह। इसको आवर में कन्वर्ट करो, चौको साठ और दो चौको आठ, टू आवर एट मिनट लगेंगे। कितने बजे से, आप बोलो सर आठ बजे से, आठ बजे से, तो आठ और दो दस बज के आठ मिनट पे वो दोनों मिलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, A takes eight hours more than the time taken by B to cover a distance of 160 kilometre. देखो अपन ने मान लिया कि बी को कितना टाइम लग रहा है, बी को टी बी टाइम लग रहा है किसी Distance 160 मीटर का Distance है इसको कवर करने में। तो ए को कितना टाइम लग रहा है, बी के टाइम से आठ घंटे ज़्यादा टाइम लग रहा है, ठीक है। यहाँ तक दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। अब ए डबल कर देता है उसकी speed, ए ने speed डबल कर दी तो उसको T B T B B ने अभी कोई चेंज नहीं किया तो उसको टाइम वही लगेगा, ठीक है। तो इसको कितना टाइम लग रहा है, बी से अभी भी तीन घंटे ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। आप बोलोगे सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से अपन को पता है कि speed ऑफ ए का रेशियो निकाल सकते हैं, कितना निकाल सकते हैं, वन से टू कर दी तो टाइम का रेशियो यहाँ से रिवर्स आ जाएगा। आप बोलोगे हाँ सर ठीक है, ये ए का टाइम है, ये बी का टाइम है और ये ए का टाइम है, इस बात का ध्यान रखना है ना। टाइम ऑफ ए का रेशियो निकाल सकते हैं, आप बोलो सर बिल्कुल निकाल सकते हैं, टू रेशियो वन हो जाएगा रिवर्स, क्योंकि Distance तो कांस्टेंट है, है ना। तो यहाँ से अपन को दोनों का गैप दिख गया वन यूनिट। यहाँ से अगर गैप देखें तो कितना आ रहा है, पाँच आवर, तो एक यूनिट का मतलब पाँच आवर आ गया। एक यूनिट का अगर मतलब अगर पाँच आवर आ गया तो क्वेश्चन ख़त्म हो गया। दो यूनिट का मतलब दस आवर, मतलब इनिशियली उसको दस घंटे लग रहे थे और बाद में उसको पाँच घंटे लग रहा है। आप कहीं भी रख के देख लो, इसका मतलब दस घंटे, इसका मतलब पाँच घंटे, तो टी बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो आ जाएगी। आठ और दो दस और तीन और दो पाँच, तो टाइम ऑफ बी आ गया अपने पास दो आवर, मतलब बी को दो घंटे लग रहा है एक सौ साठ किलोमीटर कवर करने में। एक सौ साठ किलोमीटर कवर करने में दो घंटे लग रहा है, मतलब उसकी speed कितनी है, अस्सी किलोमीटर पर आवर।
बी ऑप्शन अपन से करेक्ट आंसर, ठीक है। आगे देखो question number seven, a train running at a 72 kilometre per hour crosses a pole in 12 second. How much time will it take to cross a bridge of 360 meter long? देखो भैया 72 किलोमीटर पर आवर की speed से चल रही, 12 सेकंड उसको लगे। किस, किस पोल को क्रॉस करने में कितना Distance रहता है, खुद की लेंथ के बराबर। अब बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, तो 360 मीटर लंबे ब्रिज को 72 किलोमीटर पर आवर की speed से इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लो, फाइव बाई एटीन, इतना time और लगेगा उसको। तो अठारह चौको बहत्तर, ठीक है, और ये कट जाएगा पाँच दूनी दस से ये जीरो बचेगा दो से ये अठारह, अठारह सेकंड और लगेंगे, बारह सेकंड यहाँ पे लगे, बारह अठारह टोटल कितना हो गया, तीस सेकंड हो गए। ये आया ना समझ में, बारह सेकंड यहाँ कहाँ से जोड़े। अरे देखो समझा देता हूँ एक बार और मैं, अगर मान लो उसको किसी ब्रिज को क्रॉस करना है तो 360 मीटर तो वो चलेगा ही चलेगा, प्लस ट्रेन की लेंथ के बराबर चलेगा जो अपन ने मानी एल, ठीक है। Speed क्या है 72 किलोमीटर पर आवर, तो दोनों को अलग अलग डिवाइड कर दो तो ये 72 किलोमीटर पर आवर यहाँ आएगा और ये 72 किलोमीटर पर आवर जो अपन ने अभी सॉल्व किया ये रहा। ये अपन को क्वेश्चन में गिवन है 12 सेकेंड, क्योंकि distance upon speed equals to time जो कि दिया है 12 सेकेंड, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, Akhil takes 30 minute extra to cover a distance of 150 kilometre if he drives 10 kilometre per hour slower than the usual speed. देखो इस लाइन को समझते हैं, ये क्या बोल रहा है कि वो 30 मिनट एक्स्ट्रा लेता है 150 किलोमीटर चलने में यदि वो speed 10 किलोमीटर पर आवर कम कर देता है। मान लो उसकी नॉर्मल speed क्या है एस, ठीक है, नॉर्मल speed एस है, तो 150 किलोमीटर पर आवर अगर वो एस माइनस टेन की speed से चलता है और 150 किलोमीटर वो एस की speed से चलता है तो उसको 30 मिनट मतलब आधा घंटा एक्स्ट्रा time लगता है, ठीक है। अब यहाँ से अपन को एस की वैल्यू निकालनी है और अपन को आगे क्या दिया, how much time will it take cover to 90 kilometre, speed कम कर दी उसने 15 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, एस माइनस फिफ्टीन, तो टी ये आंसर दिया है अपन को। तो अपन इसमें ऑप्शन की हेल्प लेंगे, टी की वैल्यू अपन को गिवन है ऑप्शन में। सबसे पहले तो अपन देखो जो सरल ऑप्शन है 2 आवर्स, उसको रख के देखो, 2 जैसे ही रखेंगे ये कट जाएगा, 45 आएगा, 45 और 15 कितना हो जाएगा आप बोलो सर एस इक्वल्स टू 60 आ रहा है। एस इक्वल्स टू 60 रखने पर क्या सेटिस्फाई कर रहा है, 60 माइनस ये 50, अगर सेटिस्फाई कर रहा है तो अपना काम बन गया। पाँच तीन पंद्रह, ये 3 आ गया, ये 2, तीन पाँच छः पंद्रह, ठीक है। तो तीन दूनी छः में से पाँच गए, एक बटा दो बच रहा, बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है, मतलब टू आवर्स अपना करेक्ट आंसर हो गया। अगर ये सेटिस्फाई नहीं करता फिर उन ऑप्शन को सॉल्व करके अपन करते, लेकिन ये सेटिस्फाई कर गया तो ये अपना करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। आगे देखो question number nine. Question number nine है अपने सामने, इसमें क्या दिया है, Suman travel from place X to Y and Rekha travel from Y to X simultaneously after meeting. ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके बारे में अभी बताएंगे। On the way Suman and Rekha X to Y three hours twelve minute and one hours forty minute respectively. The Rekha nine kilometre per hour. देखो भैया, जहाँ आफ्टर मीटिंग दिख जाए ना वहाँ आपको ये फॉर्मूला लगाना है, क्या S one upon S two बराबर under root T two upon T one, ठीक है। S one S two speed है, T one T two time है। एस वन अपन को नहीं दिया, मतलब एस सुमन की speed नहीं दी अपन को, जो अपन ने एस मान ली। रेखा की speed दी है कितनी, nine kilometre per hour. Time अपन को टी वन टी टू कितना दिया, तो आप बोलो sir one hour forty eight minute. One hour forty eight minute को आवर में कन्वर्ट कर लो, छः अट्ठे अड़तालीस, छः दाम साठ, ये कट जाएगा चार, ये पाँच, पाँच एकम पाँच, चार नौ बटे पाँच, ठीक है। और दूसरा time क्या दिया, दूसरा time दिया three hours twelve minute. Three hour twelve minute को कन्वर्ट करो, बारह पंजे साठ, one by five plus three, तो तीन पाँच पंद्रह और एक सोलह बटे पाँच, बटे पाँच से बटे पाँच कट गया, नौ बटे चार बाहर आ गया। तो S upon nine equals to क्या आ गया, तीन बटे चार। तो एस इक्वल्स टू क्या हो गया, नौ तीन सत्ताईस बटे चार, जिसको काट लेंगे चार छः चौबीस, बचेगा तीन बटे चार। तो speed क्या आ गई किसकी, जिसकी अपन से पूछी थी, सुमन की, six is to three by four kilometre per hour, ठीक है। आगे देखो question number ten. If train A runs with a speed of seventy two kilometre per hour, it reaches its destination late by fifteen minute. However, its speed ninety kilometre per hour. It only late five minute the correct time to cover the journey. देखो भैया, पहले दस पंद्रह मिनट लेट हो रही है, फिर पाँच मिनट लेट हो रही है। speed में कितने का चेंज आ रहा है, आप बोलो सर speed में तो बहुत चेंज आ रहा है, ठीक है। अपन से क्या पूछा है, सही time बताना मिनट में। मिनट में अगर सही time बताना है तो रेशियो से कर लेते हैं, ठीक है। Distance तो सेम है, आप बोलो हाँ सर Distance तो दोनों में बराबर है, तो Distance इक्वल्स टू क्या होता है, speed, speed का रेशियो क्या होगा सेवेंटी टू से नाइन्टी, मतलब कि आठ नाम बहत्तर, नौ अट्ठे बहत्तर और नौ धाम के नब्बे, आठ रेशो टेन या फिर बोल सकते हैं अपन चार रेशो पाँच, ये speed का रेशो हो गया। तो टाइम का रेशो क्या हो जाएगा, इसका just reverse five ratio four, ठीक है। अब बोलो सर ठीक है, यहाँ से डिफरेंस कितना आ रहा है, एक यूनिट आ रहा है। इस एक यूनिट का मतलब इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है, पहले पंद्रह मिनट लेट हो रही थी, अब पाँच मिनट लेट हो रही है, मतलब दस मिनट का डिफरेंस आ रहा है। एक यूनिट का मतलब अगर दस मिनट है तो पहले के पाँच यूनिट का मतलब पचास मिनट और दूसरे के अगर चार यूनिट का मतलब चालीस मिनट, ठीक है। अब बोलो सर ठीक है, अपन से क्या पूछा है, सही समय क्या है। देखो पहले वाले में कितनी देर जा रही थी, पचास मिनट लग रहे थे और पंद्रह मिनट लेट हो रही थी, मतलब पैंतीस मिनट सही टाइम है। दूसरे वाले में चालीस मिनट में पहुंच रही थी और पाँच मिनट लेट पहुंच रही थी, मतलब पाँच इसमें से कम करना है तो भी पैंतीस आ रहा है। दोनों में से किसी से भी निकाल लो, करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। आगे देखो question number eleven, A takes two hours more than B to cover a distance of forty kilometre. If A double his speed, he take this time to cover a distance of eighty kilometre. देखो ये पहले यहाँ फोर्टी किलोमीटर की बात हो रही है, अब एट्टी किलोमीटर की बात, ये तो ना इंसाफी है क्योंकि अभी अपन रेशो लगाएंगे तो गड़बड़ मामला हो जाएगा। तो यहाँ कर लो पहले तो अस्सी किलोमीटर, तो टाइम भी डबल हो जाएगा चार घंटे, ठीक है। इससे क्या क्वेश्चन आसान हो जाएगा। अब देखते हैं क्या बोल रहा है कि A double his speed, speed of A का रेशो निकाल लो, पहले वन था अब टू हो गया, ठीक है। अब बोलो सर ठीक है, तो टाइम ऑफ ए का रेशो हो जाएगा इसका जस्ट रिवर्स टू रेशो वन, ठीक है। अच्छा टाइम ऑफ ए के बारे में क्वेश्चन में भी बहुत कुछ बोल रखा है कि A takes four hours more than B to cover a distance. पहले उसको चार घंटे एक्स्ट्रा लग रहे थे, जैसे बी को अगर टाइम लग रहा है टी बी, तो ए का टाइम ये हो गया, ठीक है। अब कितना लग रहा है, आप बोलो सर अब लग रहा है उसको one is to one by two hour more than B, तो दो एकम दो और एक तीन बटे दो, मतलब टी बी से कितना ज़्यादा लग रहा है, आप बोलो सर थ्री बाई टू। दोनों में डिफरेंस निकालो कितने का आ रहा है। अब बोलो सर इधर से डिफरेंस आ रहा है चार दूनी आठ माइनस तीन, इधर से डिफरेंस आ रहा है एक यूनिट का, इधर से डिफरेंस कितने का आ रहा है आठ माइनस तीन पाँच बटे दो, तो दो यूनिट का मतलब कितना हो जाएगा पाँच, दो यूनिट का मतलब पाँच, मतलब इनिशियली उसको पाँच घंटे लग रहे थे, चार घंटे ये हो गए। टी बी का टाइम आ गया अपने पास एक, टी बी का मतलब हो गया एक आवर। अपन से क्या पूछा है, how much time will B take travelling at same speed. B को कितना टाइम लग रहा है to cover a distance 120 kilometre. अच्छा भैया 80 किलोमीटर अगर कवर करने में उसको एक घंटे का टाइम लग रहा है तो इसकी speed क्या आ गई, 80 किलोमीटर पर आवर। अब उसको 120 किलोमीटर चलना, 120 किलोमीटर 80 की speed से चलना है तो कितना टाइम लगेगा? आप बोलो सर यहाँ से डिवाइड कर लेते हैं, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, three by two, three by two का मतलब क्या होता है one is to one by two hour. ठीक है, आगे देखो question number 12, a car can cover a distance of 144 kilometre in 1.8 hour. In what time will it cover double of the distance with the speed increased by 20%? एक कार को 144 किलोमीटर चलने में 1.48 आवर्स लगते हैं। 144 किलोमीटर चलने में 1.8 आवर्स लगते हैं, तो इधर से क्या आ गई, उसकी speed आ गई। ठीक है, what time cover double the distance, distance उसने डबल कर दिया। ठीक है, आप बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं, distance उसने डबल कर दिया तो टू इंटू एक सौ चवालीस हो जाएगा। ठीक है, और speed को उसने क्या किया, 20% से बढ़ा दिया। अभी speed कितनी है, एक सौ चवालीस बटे वन पॉइंट एट, इसको 20% बढ़ा दिया मतलब सिक्स बाई फाइव कर दी, तो इतना टाइम लगेगा। इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो देखो एक सौ चवालीस से एक सौ चवालीस कट गया, पॉइंट हटाया, इधर जीरो लगा दी, छः तीन अठारह, इधर बचा दस। ठीक है, पाँच दूनी दस, ये दो से ये दो कट गया, ये तीन ऊपर आ गया। कितना टाइम लगेगा, तीन घंटा का टाइम लगेगा। ठीक है, आगे देखो question number 13, a train running at a 40 kilometre per hour crosses a man going with a speed of 12 kilometre per hour in the same direction in 18 second and passes a woman coming from opposite direction in 12 second, then the speed of woman. देखो क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, इससे आसान क्वेश्चन हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? देखो पहले 48 किलोमीटर आवर और ये दोनों सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं, सेम डायरेक्शन चल रहे हैं तो speed का क्या होगा, डिफरेंस आएगा। आप बोले हाँ सर डिफरेंस आएगा, तो इनके बीच का डिफरेंस कितना आ जाएगा, 36। 36 की speed से उसको 18 सेकंड में कितना distance चलेगा, आप बोलो सर 18 सेकंड में ये टोटल distance चलेगा। ये क्या हो गया, ये ट्रेन की लेंथ निकल आई। ठीक है, ट्रेन की लेंथ निकल आई। अब इस लेंथ को उसको कवर करना है 12 सेकंड में। आप बोलो हाँ सर ठीक है 12 सेकंड में कवर करना है। और speed कौन सी होगी, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं। अपोजिट डायरेक्शन में मतलब ट्रेन की speed और वुमेन की speed दोनों जुड़ जाएंगी। ठीक है, बात समझ में आई? नहीं आई होगी समझ में। देखो मैं बताता हूँ क्या किया।
पहले अपन ने निकाला इधर की रिलेटिव speed, तो रिलेटिव speed क्या हो जाएगी, इन दोनों का सम, इन दोनों का सम नहीं, इन दोनों का डिफरेंस, क्योंकि दोनों सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं तो डिफरेंस क्या है 36 किलोमीटर, ठीक है। रिलेटिव Distance क्या होगा, तो आप बोलो सर ट्रेन की लेंथ के बराबर जो कि एल है। टाइम कितना लगा 18 सेकंड, तो यहाँ से 36 इंटू अठारह क्या आ गया ट्रेन की लेंथ, ठीक है। अब अपन को क्या करना है, वुमेन को करना है, वुमेन आ रही अपोजिट डायरेक्शन, तो speed क्या हो जाएगी, दोनों की speed जुड़ जाएगी। टाइम अपन को दिया ही है, ट्रेन की लेंथ अपन ने निकाल ही ली। अब बात समझ में आई, बात समझ में आई तो कोई दिक्कत नहीं। 12 से ये कट जाएगा, बारह तीन छत्तीस और अठारह तीन चौवन, चौवन में से अड़तालीस माइनस करेंगे वुमेन की speed कितनी आ जाएगी, तो आप बोलो सर 4 और 2 6 kilometre per hour. Question number 14 है अपने सामने, इसमें क्या दिया, a train cover 450 kilometre at a uniform speed, if the speed had been 5 kilometre per hour more it would have take 1 hour less to cover the same distance. How much time will it take to cover a distance of 315 as it usual speed. देखो क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, 450 किलोमीटर वो मान लो एस speed से चल रही है, ठीक है, तो उसको टाइम लग रहा है टी, ठीक है। अब मान लो कि 450 किलोमीटर इस वो एस प्लस फाइव की speed से चलती है, तो दोनों का डिफरेंस है ना वो 1 आवर दिया है, ठीक है। आप बोलो हाँ सर ठीक है, क्वेश्चन में ऐसा तो बोल रखा है, लेकिन अपन को इसमें ऑप्शन एस के दे नहीं रखे, अपन से ऑप्शन दे रखे 315 किलोमीटर को एस से डिवाइड करने के बाद जो टी आएगा उसके ऑप्शन दे रखे हैं, तो एस यहाँ कर लो, टी यहाँ कर लो। सबसे सरल ऑप्शन अपन को यही दिख रहा है, तो 7 से डिवाइड करो, सात चौको अट्ठाईस बचेगा तीन, सात पंजा पैंतीस, पैंतालीस आ रही speed, यहाँ 45 रख के देखो क्या काम बन रहा है, क्या पैंतालीस पाँच पचास, अगर काम बन रहा है तो अपनी कोई दिक्कत ही नहीं है। ये जीरो से ये जीरो, पाँच नाम पैंतालीस, और ये पैंतालीस से पैंतालीस कर गए दस बार में, दस माइनस नौ एक आ रहा है, मतलब अपने ये ऑप्शन करेक्ट आंसर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो question number 15, place A and B are 45 kilometre apart from each. A car start from place A to another car start from place B at same time. If they move in the same direction they meet four hour, four and a half hour में। If they move toward each other they meet in 27 minute. What is the speed of car?
Which is move faster, faster वाले की बतानी है। तो अपन ने देखो ए की speed ए मान ली, बी की speed बी मान ली, ये दोनों अगर अपोजिट डायरेक्शन में चलेंगे तो A plus B relative speed हो जाएगी। आप बोलो सर ठीक है, रिलेटिव Distance कितना 45 किलोमीटर, कितने टाइम में कवर किया? अगर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रहा है तो 27 मिनट में कवर कर लिया। 27 मिनट को आवर में कन्वर्ट करेंगे, 60 से डिवाइड करेंगे, 60 ऊपर आ जाएगा। ठीक है, अब दोनों अगर अपोजिट डायरेक्शन की बजाय सेम डायरेक्शन में चलने लगे तो relative speed A minus B हो जाएगी। Distance वही है 45, कितना टाइम लगा? Four plus one by two hour, four plus one by two का मतलब चार दूनी आठ और एक नौ बटे दो। दोनों को सॉल्व कर लेते हैं पहले तो, दो नौ पंजा पैंतालीस, पाँच दूनी दस, ठीक है, नौ तीय सत्ताईस, नौ पंजा पैंतालीस, तीन दूनी छः साठ, ये हो जाएगा सौ। अब अपन को ए और बी की वैल्यू निकालनी है। देखो बड़ा वाला अपन ने ए माना और अपन से बड़े की पूछी ना ए की पूछी ना बी की पूछी, इससे कोई मतलब नहीं है। जिसकी speed ज़्यादा है वो बतानी है, तो ज़्यादा वाली तो ए ही मानी है अपन ने। ए की speed कितनी आ जाएगी, दोनों को जोड़ के आधा कर दो, एक सौ दस बटे दो पचपन, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, one fifth of the journey is covered at a speed of thirty kilometre per hour, one fourth at twenty five kilometre per hour and rest sixty kilometre per hour, what is the average speed. Average speed बतानी है। तो देखो वन फिफ्थ है और वन फोर्थ है, तो अपन मान लेते हैं ट्वेंटी टोटल Distance. ठीक है, Average speed का फॉर्मूला क्या रहता है, Average speed बराबर रहता है टोटल Distance जो कि अपन ने माना बीस अपॉन टोटल time. टाइम कैसे निकालेंगे, Distance अपॉन speed. Distance इसका वन फोर्थ कितना हो जाएगा, वन फिफ्थ, वन फिफ्थ कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे सर चार, उसने तीस की speed से चला, इसका वन फिफ्थ हो जाएगा पाँच, पच्चीस की speed से चला, और बचा कितना चार पाँच नौ हो गया, बचा ग्यारह, साठ की speed से चला। इसको सॉल्व कर लेते हैं थोड़ा, तो पाँच से ये कट जाएगा पाँच बार में और ये कट जाएगा दो पंद्रह बार में। ठीक है, तो बचा क्या दो बटे पंद्रह और एक बटे पाँच। LCM लेंगे क्या आ जाएगा, सिक्सटी LCM आ गया, जो कि ऊपर चला जाएगा बीस इंटू साठ। ठीक है, इसको पंद्रह चौके साठ, चार दूनी आठ हो जाएगा, बारह पंजे साठ, तो ये बारह हो जाएगा और ये ग्यारह। ठीक है, इसको जोड़ लेते हैं कितना आ रहा है, ये टोटल आ रहा है इकतीस, आठ दो दस और एक ग्यारह की एक, दो और एक तीन, इकतीस अपॉन छः दूनी बारह, एक सौ बीस और जीरो। ठीक है, अब देखो अगर ये इकतीस की जगह अगर अपन इसको तीस मान लेते हैं तो जीरो से जीरो कट जाएगा, तीस से ये कट जाएगा चालीस बार में। ठीक है, इस वैल्यू को अपन ने थोड़ा सा कम किया है, अगर डिनोमिनेटर को कम करेंगे तो आंसर क्या आ रहा है, थोड़ा सा ज़्यादा आ रहा है, ज़्यादा आ रहा है मतलब चालीस से बड़ा आंसर हो नहीं सकता। ठीक है, चालीस से इतना कम तो हो ही नहीं सकता, चालीस के पास वाला और थोड़ा सा कम आंसर होगा तो ये अपना सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी जिसको दिक्कत है वो इकतीस से डिवाइड कर ले एक सौ बीस को, एक सौ बीस को नहीं बारह सौ, तो देखो पूरा पूरा कैसे कटेगा। अब बोलो सर इकतीस से ये तीन बार में तो जाएगा नहीं, तीन बार, चार बार में तो जाएगा नहीं, तीन बार में जाएगा, तीन तिरकन नौ, तीन एक कम तीन, इधर से बचेगा सात, इधर से बचेगा दो, दो सौ सत्तर, तीन नाम सत्ताईस, फिर आठ बार में जाएगा, आ गया अड़तीस। ठीक है, आगे देखो question number two, a train start running at a uniform speed at sixty kilometre per hour from station P toward station Q. Uniform speed से स्टार्ट करती है और कहाँ से जाती है, पी से क्यू तक। ठीक है, at same time another train start from Q toward station P. देखो एक पी से जा रही है, एक क्यू से आ रही है, इसकी speed गिवन है अपन को सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। ठीक है, if this the distance between P and Q is two seventy five kilometre, P और क्यू के बीच का distance भी गिवन है अपन को कितना, टू सेवेंटी फाइव किलोमीटर, ये distance गिवन है टू सेवेंटी फाइव किलोमीटर। ठीक है, and the train meet in two and a half hour, और two and a half hour मतलब two is to one by two hour, जो कि क्या हो जाएगा दो दिन चार और एक पाँच बटे दो घंटे में मिलती हैं। Then what is the speed of train running toward P, toward P की तरफ चल रही है उसकी speed बतानी है। तो देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। Relative speed, relative distance, relative को time निकाल लेंगे। Time कितना दिया अपन को, five is to two by five. देखो speed इक्वल्स टू क्या होता है, distance upon time. Relative speed दोनों एक दूसरे का अपोजिट आ रही है, मतलब तो रिलेटिव speed क्या हो जाएगी, दोनों की speed जुड़ जाएगी। उसकी speed मान लिया अपन ने एस, distance कितना है टू सेवेंटी फाइव, time अपन को दिया है फाइव बाई टू, तो क्वेश्चन खत्म हो गया। अब क्या है इसमें, कुछ नहीं है। पाँच से एक हट जाएगा, पचपन पच्चीस, पचपन पच्चीस, पचपन दूनी एक सौ दस, एक सौ दस माइनस साठ करेंगे ऐसा जाएगा, कितना आ जाएगा एस, चालीस और दस पचास। ठीक है, एस की वैल्यू आ गई पचास किलोमीटर पर आवर, ये ऑप्शन करेक्ट आंसर। आगे देखो question number three, X and Y start at a time to right place A to place B which is eighty kilometre away from A. देखो X and Y start at the same time to ride from place A to place B which is eighty kilometre away from A, मतलब ए और बी के बीच की दूरी दी है अपन को अस्सी किलोमीटर। ठीक है, एक्स एंड वाई स्टार्ट करते हैं सेम टाइम से। X travel four kilometre per hour slower than the Y, X Y से चार किलोमीटर पर आवर की speed कम चलता है। Y reaches place B at once and turn back to meeting X. देखो ये वाई जाता है और लौट के आने लगता है।
16 kilometre from B, और बी से 16 किलोमीटर आके मिलता है। वाई speed बतानी है अपन को। देखो भैया क्या बोल रहा है कि एक्स और वाई दोनों साथ में चलना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, एक्स भी चलना स्टार्ट करता है, वाई भी चलना स्टार्ट करता है। अब वाई यहाँ से जाता है जाता है, वाई पहले दोनों सेम टाइम पे लेके तो यहाँ पे मिले, उसके बाद कब मिलेंगे, उसके बाद ये दोनों मिल तो ही नहीं पाएंगे क्योंकि speed इसकी ज़्यादा है इसकी कम है, ठीक है। तो ये आगे निकल गया, ये आगे निकल गया, पहुँच गया बी तक। फिर बी से वापस घूम के आने लगा, बी से वापस घूम के ये 16 किलोमीटर आ जाता है जब तक एक्स इस पॉइंट पे पहुंचता है। तो यहाँ इस पॉइंट पे ये दोनों मिलते हैं। अपन को क्या बताना है, वाई की speed बतानी है, ठीक है। तो बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि दोनों का distance अपन को पता है, दोनों ने distance कितना कवर कर लिया। वाई कितना चल चुका है, तो आप बोलो सर वाई 80 चल चुका है और 16 चल चुका है, और 80 में से अगर 16 माइनस कर दें, 80 में से 10 माइनस करेंगे 70, 70 में से 6 और माइनस करेंगे 64, एक्स 64 चला है, 64 चला है, और दोनों को टाइम कितना लगा है, जितना टाइम में ये कवर किया उसने टाइम में उसने वो कवर किया है, ठीक है। टाइम के बारे में और कुछ बोल रखा है, कुछ नहीं बोल रखा। तो देखो speed equals to distance upon time, एक ही फॉर्मूला, ठीक है। speed के बारे में अपन को दोनों का पता है, आप बोलो हाँ सर दोनों का speed पता है अपन को, speed पता नहीं है मतलब डिफरेंस पता है। इसकी speed अगर अपन ने एस मान ली, किसकी, एक्स की, तो इसकी अगर अपन ने वाई की एस मान ली तो एक्स की कितनी हो जाएगी, एस माइनस फोर, ठीक है। इसने distance कितना चला 64 किलोमीटर, इसको टाइम कितना लगा टी। इसने distance कितना चवर कवर किया, तो आप बोलो सर 80 और 10 90 और 96 चला, टाइम इसको भी लगा टी, ठीक है। तो यहाँ से देखो T equals to S minus four यहाँ अपॉन में आ रहा है, और इधर से T equals to ninety six upon S आ रहा, मतलब टी की दोनों वैल्यू हैं, तो 96 अपॉन एस। इसको सॉल्व कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देखो सोलह चौको चौंसठ, सोलह छक्का छियानवे, दो दूनी चार, दो तीन छः। अब मल्टीप्लाई कर लो तो two S equals to three S, three four जा ट्वेल्व, यह आ जाएगा क्या अपने पास एस इक्वल्स टू ट्वेल्व। अपन से वाई की speed ही पूछी जो अपन ने ट्वेल्व मानी है, ठीक है। अगर एक्स की पूछी होती तो एक्स की एट आ जाती। आगे देखो question number four, the speed of a train is 78 kilometre per hour, it crosses a tunnel in 45 second and overtake a person walking at a speed of 6 kilometre per hour in the same direction in 15 second. The length of the tunnel is.
देखो लेंथ ऑफ टनल निकालनी है अपन को, टनल को क्रॉस करने में क्या लगा होगा, ट्रेन की लेंथ प्लस टनल की लेंथ दी है, टनल की लेंथ अपन को निकालनी है। टनल की लेंथ अपन ने मान ली टी, इसको क्रॉस करने में ये टोटल Distance कवर किया होगा। ट्रेन की speed क्या है, तो आप बोलो सर 78 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, टनल तो मूव कर नहीं रहा तो यहाँ तो यही लग जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से time कितना दिया है, 45 सेकेंड। ये किलोमीटर पर आवर में, इसको आवर में कन्वर्ट कर लो, 45 सेकेंड को या मीटर में, ये मीटर में निकलेगी तो इसको किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लो, मतलब फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई। ठीक है, अब बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं। फिर क्या बोल रहा है कि एक पर्सन जो छः किलोमीटर पर आवर की speed से चल रहा है तो इसको क्रॉस करने में कितनी लेंथ चला होगी, चली होगी ट्रेन, उसकी खुद की लेंथ के बराबर। Time कितना लगा, 15 सेकेंड का। ठीक है, यहाँ speed क्या हो जाएगी, तो आप बोलो सर speed यहाँ पर ट्रेन की speed जो कि दी है अपन को 78 किलोमीटर पर आवर और उस मैन की speed जो कि दी है अपन को 6 किलोमीटर पर आवर, दोनों क्या हो जाएंगी, जुड़ जाएंगी। सेम डायरेक्शन लिखा है, अपोजिट डायरेक्शन, सेम डायरेक्शन लिखा है, घट जाएंगी। ठीक है, इसको किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करेंगे, फाइव बाई एटीन आएगा, मतलब मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे, ये 15 दिया। अब दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है, यहाँ से एल की वैल्यू आ जाएगी पहले तो, तो इसको सॉल्व कर लो, ये आ जाएगा बहत्तर, बहत्तर से ये कट जाएगा अठारह चौक को बहत्तर और पाँच चौक को बीस, पाँच चौक को बीस और पंद्रह दूनी तीस, तो ये आ जाएगा तीन सौ एल। एल आ गया अपने पास तीन सौ, यहाँ रखा अपन ने तीन सौ। ठीक है, बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं। इसको इधर ले आओ तो seventy eight multiply by five divide by eighteen, तीन से काट लो इसको, तीन अठारह, तीन दूनी छः, तीन अठारह। ठीक है, तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, तीन पाँच पंद्रह और दो से ये कट जाएगा तेरह। तो ये सब कट गए, ये सब कट गए, ये सब कट गए, ये बचा पंद्रह, ये बचा तेरह, तेरह पंजे पैंसठ, पंद्रह पॉइंट पचहत्तर की पाँच, पंद्रह छक्के नब्बे और सात संतानवे। नाइन सेवेंटी फाइव में से थ्री हंड्रेड अगर माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, सिक्स सेवेंटी फाइव, जो कि टनल की लेंथ आ गई। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर। ठीक है, मीटर में ही आइए और आगे देखो question number five, a train travel at a speed of sixty six kilometre per hour and ये क्या है, हाफ, ये हाल्ट क्या लिखा है, एट फाइव जंक्शन यात्रा करती है और एक निश्चित समय के लिए पांच जंक्शनों पर रुकती है, ठीक है, five junction for certain time, ठीक है, मतलब रुक जाती है इसका मतलब। इट कवर्स अ Distance चौदह हज़ार चौदह सौ पचासी in one day. For how long does the train stop at each junction if it is halt for same period of time at all junction. देखो छियासठ किलोमीटर पर आवर की speed से चल रही है और टोटल कितना चलना है उसको चौदह सौ पचासी किलोमीटर, ठीक है। तो इस speed से उसको ट्रेवल करने में कितना time लगेगा, पहले वो time निकाल लेते हैं। तो देखो सबसे पहले तो तीन से काट लो इसको, या ग्यारह से काट लो, ग्यारह छक्के छियासठ, ग्यारह एकम ग्यारह, इधर बचेगा तीस, ग्यारह तीन तैंतीस, बचेगा पाँच, ग्यारह पंजे पचपन, ठीक है। अब तीन से काट लो, तीन दूनी छः, तीन चौको बारह, तीन पाँच पंद्रह, तो पैंतालीस बटे दो घंटे उसको लगेंगे, या फिर अपन बोल सकते हैं बाईस दूनी चवालीस, बाईस सही एक बटे दो घंटे उसको लगेंगे, ठीक है। और अपन से क्या बोल रखा है कि in one day, one day मतलब ट्वेंटी फोर आवर्स की बात हो रही, उसको ट्रेवल करने में कितना time लग रहा है, साढ़े बाईस घंटे, तो बचे कितने घंटे, डेढ़ घंटे उसके पास बचे, डेढ़ घंटे मतलब फाइव बाई टू आवर्स उसके पास बचे। फाइव बाई टू आवर्स वो time रुक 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 के वेस्ट कर देती है। और कितने जंक्शनों पर रुकती है, पाँच घंटे जंक्शनों पर रुकती है। तो एक जंक्शन पर उसको कितना time लगेगा, तो साढ़े बाईस से आधा तेईस और एक चौबीस, डेढ़ घंटे मतलब three by two hour, minute में कन्वर्ट करना है साठ से डिवाइड कर दो और पांच जंक्शनों पे अपन से क्या पूछा, समान अवधि तक रुकती है तो प्रत्येक जंक्शन का, यहाँ से आ जाएगा थ्री बाई टू नहीं, हाँ थ्री बाई टू, डेढ़ घंटे का मतलब one is to one by two का मतलब थ्री बाई टू ही तो होता है। पाँच से ही कट जाएगा, पाँच एकम पाँच, बचेगा कितना दस, पाँच दूनी दस, दो से ये कट जाएगा छः बार में, और छः तीन अठारह। एक जंक्शन पे वो अठारह मिनट के लिए रुकती है, ठीक है, one is to one by two hours के लिए, डेढ़ घंटे के लिए टोटल रुकती है। आगे देखते हैं question number six. During his morning walk Atul walk forty five minute at a speed of eight kilometre per hour and takes fifteen round of a park. Shekhar takes ten round of a same park in forty minute. What is the speed of Shekhar? देखो भैया ये कितने की speed से चलता है, तो आप बोलो सर एट किलोमीटर पर आवर की speed से चलता है। कितना time तक चलता है और पैंतालीस मिनट तक चलता है।
Speed equals to distance upon time. अपन को distance निकालना है तो speed इंटू time करते हैं। तो 8 किलोमीटर पर आवर की speed से चलता है और 45 मिनट तक चलता है। मिनट को आवर में कन्वर्ट करने के लिए 60 से डिवाइड। ये वो टोटल distance कवर करता है, ठीक है। लेकिन ये कितने राउंड का distance है? आप बोलो सर 15 राउंड का distance है, तो एक राउंड का distance डी बाई फिफ्टीन हो जाएगा। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, तो यहाँ 15 से डिवाइड कर लिया, ये आ गया एक राउंड का distance. अपन को चाहिए कितने राउंड का distance? 10 राउंड का distance, तो 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो 10 से मल्टीप्लाई कर लो, ये आ गया 10 राउंड का distance, ठीक है। ये distance जो शेखर कवर करता है और ये कितने time में कवर कर लेता है, तो आप बोलो सर 40 मिनट में। 40 मिनट को आवर में कन्वर्ट करने के लिए 60 से डिवाइड, तो distance upon time equals to क्या हो जाता है? Speed. Speed equals to distance upon time, ठीक है। ये distance कवर किया, ये time लगा, तो यहाँ से क्या आ जाएगी? उसकी speed आ जाएगी। तो इसको सॉल्व कर लो, क्वेश्चन सिंपल है, ख़त्म हो गया। देखो 60 से 60 कट गया सबसे पहले, तो 15 से ये कट गया 3 बार में, ठीक है। अब बोलो सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ये बचा 40, तो ये 40 यहाँ आ जाएगा, आठ पंजे चालीस, पाँच से ये कट गया 2 बार में, और दो तीन छः, उसकी speed क्या आ गई? 6 किलोमीटर पर आवर में। डी ऑप्शन करेक्ट आंसर। आगे देखो question number 7, a train is running at a speed of 99 kilometre per hour. If the train is 565 metre long then what will be the time taken by it to cross 975 metre long train. Train की speed दी है, लेंथ दी है, इसकी टोटल टनल को क्रॉस करने में कितना लगेगा? तो आप बोलोगे सर 975 की टनल है और 565 उसकी लेंथ है, इन दोनों को कवर करना है 99 किलोमीटर पर आवर की speed से। यहाँ से टोटल time आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। किलोमीटर पर आवर है, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए फाइव बाई एटीन से डिवाइड करना पड़ेगा, कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ग्यारह नब्बे निन्यानवे, नौ दूनी अठारह, ठीक है। इनको जोड़ो, ये कितना आ रहा है? पाँच और पाँच दस, सात छः तेरह और एक चौदह, नौ पाँच चौदह और एक पंद्रह, ग्यारह इंटू पाँच इंटू दो, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। ग्यारह से इसको काट लो, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह चौको चवालीस, जीरो, पाँच से काटो, पाँच दूनी दस, पाँच अट्ठे चालीस, और अट्ठाईस दूनी क्या हो जाएगा? छप्पन। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर एट है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, Mohan takes two hours more than Kishore to walk sixty three kilometre. ठीक है, तो मोहन का टाइम दिया अपन को क्या, कि किशोर के टाइम से उसको दो घंटे ज़्यादा लगते हैं। फिर क्या बोल रहा है, if Mohan increase his speed by fifty percent then he can make it one hour less than Kishore. यदि मोहन उसकी speed बढ़ा लेता है तो उसको टाइम लग रहा है किशोर से एक घंटा कम। ठीक है, अब अपन speed की बात कर लेते हैं किसकी, मोहन की। पहले speed अगर अपन ने दो यूनिट मानी तो पचास परसेंट बढ़ाने के बाद कितनी हो गई, तीन यूनिट। ठीक है, ये अगर speed का रेशो अपने पास आ गया तो टाइम ऑफ मोहन का रेशो निकाल सकते हैं अपन इजीली, क्या थ्री से टू हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से डिफरेंस कितने का आ रहा है आप बोलो सर, यहाँ से डिफरेंस आ रहा है एक यूनिट का, यहाँ से डिफरेंस कितने का आ रहा है तीन आर का, तो एक यूनिट का मतलब है तीन आर, तो तीन यूनिट का मतलब नाइन आर और दो यूनिट का मतलब सिक्स आर. कहीं से भी निकाल के देख लो, दोनों जगह से किशोर का टाइम आ जाएगा। देखो यहाँ से अगर दोनों का सम छः है तो इसका मतलब सात है, और इधर से अगर इसका सम नौ है तो इसका मतलब भी सात है। तो किशोर का टाइम कितना है, सेवन आवर्स, सिक्सटी थ्री किलोमीटर की बात कर रहे हैं। ठीक है, आगे देखो question number nine. Question number nine बोल रहा है Dimple is travelling at a speed of ninety kilometre per hour on a highway while Sachin travelling at one zero eight kilometre per hour, what is the difference in their speed metre per second. इनकी speed का डिफरेंस बताना है मीटर पर सेकंड में, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ये नब्बे किलोमीटर पर आवर चल रहा है, ये एक सौ आठ मीटर पर आवर चल रहा है, तो एक सौ आठ माइनस नब्बे किलोमीटर पर आवर में मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई। ठीक है, तो ये यहाँ से कितना आ रहा है आप बोलो सर, ये आ रहा अठारह, अठारह से अठारह कट गया, पाँच आ गया डिफरेंस, फाइव मीटर पर सेकेंड। आसान क्वेश्चन था, इसमें तो कुछ था ही नहीं। आगे देखो question number ten, the speed of a car is forty percent more than the speed of bus. Car की speed चालीस परसेंट ज़्यादा है। A train cover this into इतने टाइम में, how much distance will the car cover in this time if the speed of bus is half of the speed of train. देखो पहले अपन निकालते हैं speed के रेशियो। speed के रेशियो कैसे, बस की speed बी मान ली अपन ने, ट्रेन की speed टी मान ली, कार की speed सी मान ली। ठीक है, अब देखना यहाँ क्या बोल रहा है कि forty percent more than the bus, bus से चालीस परसेंट ज़्यादा है, चालीस परसेंट का मतलब दो बटे पाँच। अगर बस की speed पाँच है तो इसकी सात होगी, ठीक है। और इधर बोल रहा है, क्या बोल रहा है कि bus is half of the speed of train, train की speed दस होगी तो बस की speed आधी पाँच होगी और इसकी सात होगी, तीनों की speed का रेशियो आ गया। आप बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। अपन से क्या पूछा, how much distance will car cover in this time, इतने time में कितना distance कवर करेगी। तो देखो यहाँ से पहले निकालो ट्रेन की speed क्या आ रही है, वन ज़ीरो टू ज़ीरो, time कितना लग रहा है, आठ दूनी सोलह और एक सत्रह बटे दो, तो ये ऊपर आ जाएगा सत्रह छक्के एक सौ दो, सिक्सटी टू जब वन ट्वेंटी। तो दस यूनिट का मतलब अपन को पता चल गया वन यूनिट ट्वेंटी। अगर दस यूनिट का मतलब वन ट्वेंटी पता चल गया तो एक का मतलब बारह और बारह सत्तर चौरासी, कार की speed आ गई एट्टी फोर किलोमीटर पर आवर, ठीक है। चौरासी किलोमीटर पर आवर की speed से चार एकम चार और तीन सात बटे चार घंटे में कितना distance चलेगा, यहाँ से देख लो, चार दूनी आठ, चार एकम चार और इक्कीस सत्ते, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, one forty seven kilometre distance cover करेगा। कोई दिक्कत है इसमें किसी को? ठीक है, आगे देखते हैं question number eleven. Two trains X and Y of length four fifty metre and five fifty metre respectively are running in the same direction on the parallel track. If the speed of X and Y are 58 and 86 kilometer per hour respectively, then what will be the time taken them to cross each other? देखो भैया, पहले तो एक ट्रेन, ये ट्रेन है, दो ट्रेन, दोनों ट्रेन की कंडीशन समझ लेते हैं। इसकी लेंथ कितनी है, फोर फिफ्टी है, इसकी लेंथ कितनी है, फाइव फिफ्टी है, ठीक है। इसकी speed कितनी है, फिफ्टी एट है, इसकी speed है एट्टी सिक्स है किलोमीटर पर आवर में, किलोमीटर पर आवर में ये मीटर में दिया है। time अपन से पूछा है सेकंड में, तो इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन इसमें अब लगेगा रिलेटिव का कॉन्सेप्ट। डिस्ट दोनों को एक दूसरे को क्रॉस करने में कितना distance कवर करना पड़ेगा, तो आप बोलो सर दोनों को मिला के distance, जो कि कितना हो जाएगा चार सौ पचास और पाँच सौ पचास, एक हज़ार मीटर।
ठीक है, हम बोलो सर ठीक है। speed कौन सी आएगी, time निकालना है ना अपन को, speed कौन सी आएगी, आप बोलो सर speed आएगी दोनों के रिलेटिव, मतलब इस बड़े वाले में इस छोटे वाले को घटा दो, तो यहाँ घटा दो, सोलह में से आठ जाएंगे आठ बचेंगे, और इधर सात में से पाँच जाएंगे दो बचेंगे। अट्ठाईस किलोमीटर पर आवर में है, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करो तो फाइव बाई एटीन, ऊपर आ जाएगा एटीन। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। पाँच से ये कट जाएगा, पाँच दूनी दस, जीरो जीरो, अट्ठाईस चौदह सात, इसमें तो ये कटेगा ही नहीं, तो time वैसे भी सेकंड्स में आ रहा है इसीलिए आ रहा है। अठारह दूनी छत्तीस, यहाँ से तो कट ही जाएगा ना, दो से ये सौ, चौदह और ये सात पचास। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अठारह पंजे नब्बे और ये नौ सौ बटे सात, सात से काटो, सात एकम सात बचेगा दो, सात दूनी चौदह बचेगा छः, ठीक है, इधर छः बचा, सात आठ छप्पन, one twenty eight point six second अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखो question number twelve, with a speed of 48 kilometre per hour Raghu is able to complete his journey in 2 hours 28 minute. If he want to cover the same distance in 1 hour 36 minute, then what should his new speed? देखो रघु कितने speed से चल रहा है, 48 किलोमीटर पर आवर की speed से चल रहा है, और वो दो आवर अट्ठाईस मिनट में जर्नी कवर कर लेता है। आप बोलो हाँ सर ठीक है, तो speed इंटू time क्या होता है, distance होता है, तो यहाँ से distance आ जाएगा। speed कितनी है 48, time कितना है दो आवर और अट्ठाईस मिनट, अट्ठाईस मिनट को आवर में कन्वर्ट करो, साठ से डिवाइड करो तो ये कट जाएगा दो से चौदह, या चार से काटो, चार सत्ते अट्ठाईस और चार एकम चार, चार पंजे बीस, सात बटे पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस और सात सैंतीस बटे पंद्रह। ठीक है, ये आवर में, ये किलोमीटर पर आवर में कोई दिक्कत नहीं है। ये आ गया टोटल अपने पास distance. अब क्या बोल रहा है, if he want to cover same distance in this time one hours thirty six minute का मतलब कितना हो जाएगा, बारह तीन छत्तीस, तो तीन बटे पाँच। ठीक है, तीन बटे पाँच हो जाएगा, तो पाँच एकम पाँच और तीन आठ बटे पाँच घंटे में उसको कवर करना है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, ये distance है, ये time है, distance अपॉन time क्या होता है, speed, और जो अपन को निकालनी है। ठीक है, kilometre per hour, kilometre per hour, kilometre per hour, कोई दिक्कत नहीं है। पाँच से ये कट जाएगा तीन बार में, तीन से ये कट जाएगा तीन एकम तीन, तीन छः अठारह। ठीक है, तो ये नीचे का साफ, ये नीचे का साफ, आठ से ये कट जाएगा दो बार में, और सैंतीस दूनी चौहत्तर किलोमीटर पर आवर। क्या आ गई, speed आ गई। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे देखो क्वेश्चन नंबर थर्टीन, a man cover five by twelve of a total journey by train and seven by eighteen of the total journey by bus and remaining seven kilometre on foot. His total journey is. देखो बारह और अठारह, इन दोनों का अगर अपन LCM देखें, छः दूनी बारह होता है, छः तिया अठारह होता है। LCM ये आ रहा है छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, तो छः छिंग छत्तीस, छत्तीस LCM आ रहा है। छत्तीस में से अपन इसका पाँच बटे बारह निकालें तो कितना आ रहा है, तो आप बोलो सर बारह तिया छत्तीस, पाँच तिया पंद्रह, सात बटे अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, सात दूनी चौदह, पाँच चार नौ और उनतीस, और उनतीस और सात छत्तीस, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, मतलब छत्तीस किलोमीटर टोटल Distance है। अगर मान लो उनतीस इधर सात नहीं आता और कुछ नंबर आता तो फिर अपन उस नंबर से सात को कंपेयर करके छत्तीस की वैल्यू निकाल लेते, ठीक है। लेकिन यहाँ डायरेक्ट ही डिफरेंस सात का आ रहा है। ये समझ में आया ना कैसे किया अपन ने, Distance मान लिया अठारह और बारह का मल्टीपल, मतलब LCM ले लिया, ठीक है। फिर अपन ने निकाला पाँच बटे बारह छत्तीस का, और अपन ने निकाला सात बटे अठारह छत्तीस का, तो इनको निकाला बारह तीय छत्तीस, पाँच तीय पंद्रह, इधर से निकाला अठारह दूनी छत्तीस, सात दूनी चौदह, और पंद्रह और चौदह टोटल कितना हो गया उनतीस, ठीक है। उनतीस के बाद ये इतना Distance ट्रेवल करने के बाद उसके पास बच रहा है सात किलोमीटर Distance रिमेनिंग लिखा ना। और यहाँ से भी अगर अपन देखें उनतीस में से छत्तीस में से उनतीस माइनस करें तो भी सात आ रहा है, मतलब ये सात यूनिट का मतलब सात किलोमीटर है, तो छत्तीस यूनिट का मतलब छत्तीस किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, अब bus covered three sixty kilometre in six hours, if it is travel one fourth of its usual speed then how much more time will it take. देखो Distance कांस्टेंट है, ठीक है, speed क्या होगा, speed पहले मान लो अगर फोर है तो अब हो गई वन फोर्थ मतलब वन, ठीक है, रेशियो ये आ गया। तो time का रेशियो क्या हो जाएगा, अब बोलो सर time का रेशियो रिवर्स हो जाएगा, वन रेशियो फोर हो जाएगा, ठीक है। वन का मतलब दिया अपन को सिक्स आवर्स, वन का मतलब अगर सिक्स आवर्स है, चार का मतलब क्या हो जाएगा चौबीस आवर्स, ठीक है। अपन से क्या पूछा, हाउ मच मोर time, तो चौबीस में से छः घटाओ, अठारह घंटे ज़्यादा लगेंगे उसको, ठीक है। आगे देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, Ajit Singh left from place P at 9:30 AM for place Q and David Raj left place Q at 1:30 PM for place P. The distance between is 416 kilometer. If Ajit Singh's speed 44 kilometer per hour and David Raj speed 52 kilometer per hour, then at what time will they meet? देखो क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, इसको करने का तरीका भी आसान है। यहाँ पॉइंट पी है, ये पॉइंट क्यू है, ठीक है। यहाँ से अजीत सिंह चलेगा मतलब ए, और यहाँ से डेविड चलेगा मतलब डी। ये कितने बजे चल रहा है, तो ये चल रहा है नाइन थर्टी ए एम, ठीक है। और ये कब चल रहा है, तो ये वन थर्टी पी एम, ठीक है। आप बोलो सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसकी speed दी है अपन को कितनी, 52 किलोमीटर पर आवर, और इसकी speed दी है अपन को 44 किलोमीटर पर आवर। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। ये सब तो गिवन डाटा हो गया। अच्छा ये Distance भी दिया है कितना, 416 किलोमीटर। अब देखो भैया, क्या देखो कि ये साढ़े नौ से चलना स्टार्ट कर रहा है और ये डेढ़ बजे से चलना स्टार्ट कर रहा है। तो पहले तो अपन देखो साढ़े नौ से डेढ़ बजे तक पी कितना चल, ए कितना चल लेगा। साढ़े नौ से डेढ़ बजे तक मतलब कितना टाइम होगा, तो आप बोलोगे सर नौ से ये दस से साढ़े आधा घंटा ये हो गया। यहाँ से देखो आप दस से बारह तक दो घंटे, वो देखो दस से ग्यारह, ग्यारह से बारह, बारह से एक, ठीक है, और आधा घंटा इधर साढ़े नौ का और आधा घंटा ये, तो टोटल कितना हो गया एक दो तीन और एक चार घंटे। चार घंटे में ये कितने की speed से, चवालीस किलोमीटर पर आवर की speed से चार घंटे में कितना Distance चलेगा, चार चौको सोलह, चार चौको सोलह और एक सत्रह, one seventy six kilometre distance चलेगा। टोटल Distance कितना है, फोर वन सिक्स किलोमीटर। देखो ये चलेगा कितना Distance, एक सौ छिहत्तर किलोमीटर चलेगा। तो बचेगा कितना Distance, ये Distance बचा, ठीक है। कितना Distance बचा, ग्यारह में से सात जाएंगे चार और तीन में से एक गया दो, दो सौ चालीस किलोमीटर का Distance बचा। अब क्वेश्चन आसान हो गया। क्या आसान हो गया कि डेढ़ बजे यहाँ आ गया ये, ठीक है। डेढ़ बजे इसने यहाँ से चलना स्टार्ट किया, डेढ़ बजे इसने यहाँ से चलना स्टार्ट किया, बीच का Distance कितना आया, आप बोलो सर दो सौ चालीस किलोमीटर। रिलेटिव speed निकाल के काम ख़त्म कर देंगे। दोनों एक दूसरे के डायरेक्शन में आ रहे हैं, speed जुड़ जाएगी। आप बोलो हाँ सर जुड़ जाएगी। Distance कितना है दो सौ चालीस, speed कितनी हो जाएगी पाँच और चार और दो छः और पाँच चार नौ, टाइम यहाँ से निकल आएगा। काट लो इसको, आठ तिया चौबीस, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, तीन चौको बारह, तीन धाम के तीस, दस बटे चार मतलब पाँच बटे दो। आवर में ही बात हो रही है, आप बोलो हाँ सर आवर में ही बात हो रही, तो ये काट लो इसको, कितना हो जाएगा दो दूनी चार और वन बाय टू, मतलब ढाई घंटे ये। तो डेढ़ बजे से ढाई घंटे लगाओ, कितना हो जाएगा आप बोलो सर डेढ़ से आधा घंटा हुआ दो बज गए, और दो से दो घंटे चार बज गए, चार पी एम पे दोनों मीट करेंगे। ठीक है, कोई दिक्कत इसमें किसी को? कोई दिक्कत नहीं है, तो आगे आ जाओ। Question number 16, Pawan travel from X to Y at a speed of 10 kilometre per hour and Y to Z at 15 kilometre per hour and Z to W at 20 kilometre per hour. X Y ये सब बराबर दिया, then the average speed of Pawan. Total distance अपन ने पंद्रह बीस दस, पाँच दस पंद्रह बीस, मतलब पंद्रह दस और बीस, इनका LCM क्या हो जाएगा? तो आप बोलो सर साठ मान लो, साठ ये साठ ये साठ ये, तीनों से कट जाएगा। ठीक है, तो एक्स वाई का Distance अपन ने साठ मान लिया, ये साठ हो गया और ये भी साठ हो गया। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, थोड़ा इजी पड़ जाएगा इसलिए माना अपन ने। तो टोटल Distance उसने कितना कवर किया, थ्री इंटू साठ, दस किलोमीटर पर आवर की speed से एक्स से वाई चला, मतलब साठ वो दस की speed से चला, साठ वो पंद्रह की speed से चला और साठ वो बीस की speed से चला। तो यहाँ से एवरेज speed निकल आएगी, काट लो, ये कट गया जीरो से जीरो, पंद्रह चौको साठ और बीस दिया साठ, टोटल कितना आ गया चार तीन सात और छः तेरह। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, छः तीन अठारह, एक सौ अस्सी बटे तेरह, तेरह से काटो, तेरह एकम तेरह, बचेगा इधर कितना पाँच, तेरह तिया उनचालीस, तेरह तेरह सब में दिख रहा है, उनचालीस के बाद कितना बचेगा पाँच बचा ना ये, तो इधर बचेगा ग्यारह बटे तेरह। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर। ठीक है, आगे देखो question number 17, a car cover a distance of 48 kilometre at a speed of 40 kilometre per hour, another 52 kilometre with speed of 65 kilometre per hour, what is the average speed of the car for total distance cover. देखो टोटल Distance कितना कवर किया उसने, 48 किलोमीटर और 52 किलोमीटर, मतलब 100 किलोमीटर टोटल Distance कवर किया। Speed क्या रही, 48 में 40 की रही और 52 में रही 65 की।
काट लो इसको, देखो ये तो कट जाएगा कितने से, चार से ही कट जाएगा, जब बारह, बारह से क्या चार से ही काट लो, चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार धाम के चालीस और दो से कट जाएगा तो छः दूनी बारह, सिक्स बाई फाइव आ गया। इधर इसको काटो तो तेरह चौको बावन, तेरह पंजे पैंसठ, ये फोर बाई फाइव आ गया, ये सिक्स बाई फाइव आ गया। Four by five plus six by five क्या हो जाएगा, टेन बाई फाइव। ये फाइव ऊपर पहुंचा दो, ये जीरो से ये जीरो कट गया, पचास अपने क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो गया किलोमीटर पर आवर में। ठीक है, आगे देखो question number eighteen, two trains start at the same time from two station and proceed toward each other at speed of ninety kilometre per hour and seventy kilometre per hour respectively. When they meet, it was found that one train has traveled one forty kilometer more than other. What is the distance between two station? दो स्टेशन के बीच में Distance बताना अपन को। यहाँ से चलना स्टार्ट किया एक ट्रेन ने कितने की speed से, नाइन्टी की speed से। दूसरी ट्रेन ने यहाँ से चलना किया सत्तर की speed से। ठीक है, जब वो मीट करती है, मतलब यहाँ पे मीट किया उनने इस पॉइंट पे, तो उनने देखा कि एक ट्रेन ने एक सौ चालीस किलोमीटर एक्स्ट्रा चल लिया। किसने चला होगा, ऑब्वियस सी बात है इसने चला होगा। आप बोले हाँ सर इसने एक सौ चालीस किलोमीटर एक्स्ट्रा चल लिया होगा। ठीक है, time दोनों का क्या है, time दोनों का सेम है, time तो अलग अलग हो ही नहीं सकता, मतलब यहाँ कहीं मिले होंगे ये। ठीक है, एक सौ चालीस किलोमीटर चलने में इसको कितना time लगा होगा, कितना क्या है, दोनों को बराबर लगा, इससे कोई मतलब नहीं। देखो अपन निकालते हैं क्या, what is the distance, अपन ने मान लिया टोटल Distance है डी। ठीक है, दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, मतलब रिलेटिव speed क्या हो जाएगी, आप बोलो सर जुड़ जाएंगे दोनों, तो आठ और आठ सोलह, एक सौ साठ kilometre per hour relative speed हो गई। Distance अपॉन speed बराबर time आ गया टी। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब अपन को एक चीज़ ये गिवन है कि इसने एक सौ चालीस किलोमीटर एक्स्ट्रा चला है, मतलब इस टी time में इसने कितना Distance चला, टी time में अगर इसने एक्स Distance चला है तो इसने एक्स प्लस एक सौ चालीस Distance चला है, और इसकी speed क्या है, तो आप बोलो सर इसकी speed है नाइन्टी, इसकी speed क्या है एक्स अपॉन सेवेंटी, तो यहाँ से ये टी दोनों में बराबर है। आप बोलो हाँ सर ठीक है, इसको सॉल्व कर लो, ये जीरो से ये जीरो कट गया, ये सात एक्स इधर कर लेते हैं सेवन एक्स, सेवन एक्स नहीं नाइन एक्स, और इधर आएगा सेवन एक्स प्लस सात नौ सौ अस्सी, ये दो से माइनस हो जाएगा तो टू एक्स इक्वल्स टू नौ सौ अस्सी और नौ सौ अस्सी से ये कट जाएगा चार सौ नब्बे इक्वल्स टू एक्स, मतलब ये है चार सौ नब्बे और ये है चार सौ नब्बे प्लस एक सौ चालीस, तो टोटल कितना हो गया चार सौ नब्बे और चार सौ नब्बे नौ सौ अस्सी प्लस एक सौ चालीस, जीरो जीरो आठ चार बारह दो हासिल किया एक और नौ और दो ग्यारह। ठीक है, अब बोलो सर ठीक है ग्यारह सौ बीस बी ऑप्शन में दिख रहा है, ये अपना करेक्ट आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। टाइम पूछा होता टाइम अपन यहाँ से निकाल लेते, Distance आई गया अपने पास ग्यारह सौ बीस, यहाँ से टाइम भी निकल जाता कितने टाइम बाद मिले वो दोनों। ठीक है, आगे देखते हैं question number nineteen. A truck cover a distance of चार सौ अस्सी kilometre at a certain speed. If the speed is decreased by 8 kilometer per hour, it would have taken 2 hours more to cover the same distance, 50% of its original speed. देखो क्वेश्चन इस टाइप के अपन बहुत कर चुके हैं, फिर करते हैं। Distance है चार सौ अस्सी, ठीक है, कितने की speed से चल रहा है वो? आप बोलो सर पहले चल रहा था वो एस की speed से, एस speed मान लिया अपन ने ना, फिर वो चला एस माइनस डिक्रीज करी ना, डिक्रीज करी तो ये संख्या बड़ी हो जाएगी एस माइनस एट, और ये संख्या छोटी हो जाएगी। ठीक है, टू आवर्स मोर लगे उसको, कोई दिक्कत इसमें किसी को? कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ से अपन को एस की वैल्यू रख के देखो, जो है ऑप्शन सेटिस्फाई कर दिया वो अपना आंसर। ये पचास परसेंट पूछा हम अपन से, मतलब आंसर जो होगा उसका डबल होगा, बीस का डबल चालीस, अड़तालीस का डबल छियानवे, चालीस का डबल अस्सी और चौबीस का डबल अड़तालीस। ठीक है, हम बोलो सर ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले तो आठ वाला रख के देखो, अड़तालीस इधर चालीस आ जाएगा, लेकिन चालीस से अड़तालीस काटेंगे अपन, जीरो से जीरो, चार से एक कट जाएगा, चार एकम चार, चार दूनी आठ। ठीक है, इधर अड़तालीस से अड़तालीस कट जाएगा, बचेगा कितना दस, बारह माइनस दस दो आ रहा है, तो सी ऑप्शन, डी ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर हो गया। कोई दिक्कत कोई तकलीफ? अपन ने ये ऑप्शन रख के देखा क्योंकि इसमें आठ दिख रहा था और अपन को यहाँ भी आठ दिख रहा था और अड़तालीस अड़तालीस दिख रहा था, तो अपन ने रख के देख लो। ठीक है, अब किसी को लगेगा कि ये क्यों रख के देखा, तो कोई सा और रख के देख लो भैया, कोई सा और रख के देख लो, वो सेटिस्फाई नहीं करेगा। आपका मन बताओ कौन सा रख के देखें। आप बोलो सर ये चालीस रख के देखेंगे, चालीस रखोगे, चालीस माइनस आठ बत्तीस आएगा, आठ चौको बत्तीस, आठ छः अड़तालीस, साठ, दो से ये कट जाएगा तीस, इधर रख के देखा था अपन ने चालीस, जीरो से जीरो ये कट जाएगा, कितना बचेगा चार एकम चार बारह, तीस में से बारह माइनस करने पे क्या दो आता है? बोलो सर नहीं आता, ये आंसर नहीं हो सकता। ऐसे ही सब एक एक रख कर देख लेंगे, ठीक है। आगे देखो question number twenty, five hundred metre long passes a railway platform four hundred metre long in one minute with uniform speed. What is the time taken by train to pass a man riding motorbike travelling opposite to the direction? Speed ये दी है, तो पहले अपन को निकालनी पड़ेगी ट्रेन की speed. वो कैसे निकलेगी? यहाँ से निकलेगी। Distance कितना चला 500 मीटर ये, और 400 मीटर उसकी लेंथ, टोटल ये Distance कवर किया उसने कितने में? वन मिनट में। ये मीटर में, ये वन मिनट को सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे सिक्सटी, तो मीटर पर सेकंड आ गई, ठीक है। और अपन से time भी सेकंड में पूछा तो कोई दिक्कत नहीं, मीटर पर सेकंड में speed आ गई ट्रेन की, speed आ गई, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं थोड़ा सा, पाँच चार नौ हज़ार नौ सौ, जीरो से जीरो, छः से ये कट जाएगा, छः एक कम छः बचेगा तीन, छः पंजे तीस, पंद्रह छः नब्बे, ठीक है। Speed आ गई क्या पंद्रह मीटर पर सेकंड। अब अपन से क्या बोल रहा है कि travelling opposite to the direction, opposite direction में चल रहे हैं दोनों, तो उनकी speed क्या हो जाएगी? अब बोलो सर जुड़ जाएगी, तो speed तो जुड़ गई, पंद्रह और अठारह, आठ पाँच तेरह की तीन, तेईस हो जाएगी, ठीक है। Distance कितना कवर करना है ट्रेन की लेंथ के बराबर पाँच सौ, कितना time लगेगा मीटर पर सेकंड में? इसकी speed किलोमीटर पर आवर में है भैया अठारह किलोमीटर पर आवर, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे क्या आएगा एट्टीन बाय फाइव, नहीं फाइव बाई एट्टीन, एट्टीन से एट्टीन कट गया, पाँच पंद्रह और पाँच बीस आ जाएगा, जीरो से जीरो कट गया, ये कट गया पच्चीस, पच्चीस सेकंड का time लगेगा। ऐसी छोटी छोटी मिस्टेक नहीं करनी। आगे क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, a car takes fifty minute to cover a certain distance at a speed of fifty four kilometre per hour. If the speed is increased by 25%, how long it will take to cover 3/4 of the same distance? देखो ये car take 50 minute to cover a distance this, ठीक है। If the speed of car increased by 25% then how long it will take to cover 3/4 of the same distance.
चौवन किलोमीटर चलने में उसको पचास मिनट लगते हैं। मिनट को आवर में कन्वर्ट करने के लिए साठ से डिवाइड करेंगे, वो साठ ऊपर आ गया। ये क्या आ गई, ट्रेन की speed किलोमीटर पर आवर में। ठीक है, अब इसको पच्चीस परसेंट से बढ़ा दिया गया, पच्चीस परसेंट से बढ़ा दिया मतलब फाइव बाय फोर कर दिया। ठीक है, ये हो गई ट्रेन की नई speed. नई speed से उसको थ्री फोर्थ Distance कवर करना है। Distance कितना था, चौवन, इसका थ्री फोर्थ कवर करना है। कितना time लगेगा, यहाँ से time आ जाएगा। तो देखो काटो इसको, चौवन से चौवन कट गया। ठीक है, ये जीरो से ये जीरो कट गया, ये चार से ये चार कट गया, तीन से ये दो बार में छः कट गया, ये पाँच से ये पाँच कट गया। टी इक्वल्स टू आ गया वन बाय टू आवर, और वन बाय टू आवर का मतलब सबको पता है थर्टी मिनट। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो question number twenty two, Ashok complete a journey of seven in seven hours. He travel the first half of the journey with twenty four kilometre per hour and second half with the speed of thirty two kilometre per hour. Total distance of the journey. देखो Distance को उसने है ना आ Distance मान लिया अपन ने कितना, चौबीस और बत्तीस, आठ तीन चौबीस, आठ चौको बत्तीस। ठीक है, आठ तीन चौबीस, आठ चौको बत्तीस, ये टोटल अपन ने Distance मान लिया। बारह अट्ठे छियानवे का डबल, छियानवे का डबल क्यों माना, क्योंकि छियानवे से बत्तीस और चौबीस दोनों कट जाते हैं तो उसको छियानवे ही मान लो टोटल Distance. लेकिन छियानवे से कट जाते हैं, लेकिन आधा आधा करना है ना अपन को, तो छियानवे के आधे से नहीं कटेंगे, तो इसका डबल अपन ने टोटल Distance मान लिया। अब उसको टोटल time कितना लगा, तो आप बोलो सर सेवन आवर्स लगे। टोटल Distance उसने कितना कवर किया, टोटल Distance अपन ने माना ये 96 मल्टीप्लाई बाय टू, ये Distance कवर किया। ठीक है, देखो speed equals to distance upon time, और time इक्वल्स टू क्या होता है, Distance अपॉन speed. अपन को time है टोटल का सेवन, पहला आधा जन कितना हो जाएगा 96, 96 उसने 24 की speed से कवर किया और बचा 96 उसने कवर किया 32 की speed से। ठीक है, हम बोलो सर ठीक है, तो यहाँ से इसको काटो, चार चौको सोलह और दो चौको आठ और एक नौ, चार बार में बत्तीस दिया छियानवे, टोटल चार और तीन सात घंटे आ रहा है, बिल्कुल सही आ रहा है। मतलब अपन ने जो माना था वही अपना करेक्ट Distance है। तो छः दूनी बारह, यूनिट डिजिट दो, कौन से ऑप्शन में, ये ऑप्शन में। अगर ये सात ना आके सात का कुछ मल्टीपल आता तो फिर अपन एक यूनिट का मतलब जैसे सात यूनिट का मतलब सात वो लगा के सॉल्व कर लेते, ठीक है। आगे देखो question number twenty three, train A takes four one is to four by five hours more than the time taken by train B to cover a distance of three sixty kilometre. If the speed of train A is double, it will take thirty six minute less than the time taken by train B to travel the same distance. What is the speed of train? देखो ट्रेन ए इतना टाइम ज़्यादा लेती है ट्रेन बी से, तो ट्रेन बी का टाइम अपन ने बी मान लिया, तो ट्रेन ए का टाइम क्या हो जाएगा, आप बोलोगे सर इससे पाँच एकम पाँच और चार नौ, nine by five hour extra लेती है, ठीक है। फिर क्या किया उनने, फिर ट्रेन की speed डबल कर दी, it will take thirty six minute less. इस बार वो टी बी से थर्टी सिक्स मिनट लेस ले रही है। थर्टी सिक्स मिनट का मतलब इसको डिवाइड कर लो तो यह आ जाएगा छः छः छत्तीस और छः दाम साठ, मतलब थ्री बाय फाइव, ठीक है। हम बोलो सर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ से अपन speed ए का रेशियो निकालते हैं। पहले उसकी speed वन यूनिट थी, फिर speed हो गई डबल, मतलब दो यूनिट, तो टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा ए के लिए, ए के लिए टाइम का रेशियो हो जाएगा टू रेशियो वन। कितने का डिफरेंस आ रहा, एक यूनिट का। यहाँ से अगर अपन डिफरेंस देखा जाए तो कितने का आ रहा है, आप बोलो सर ये नौ और तीन बारह बटे पाँच, दोनों जुड़ जाएंगे, बारह बटे पाँच घंटे का आ रहा है। एक का मतलब बारह बटे पाँच, तो दो का मतलब चौबीस बटे पाँच। अपन से क्या पूछा है, then the time taken by train B to travel same distance, what is the speed of train B. Train B की speed बतानी है अपन को, तो ट्रेन बी का टाइम यहाँ से निकाल लो, कितना आ जाएगा, आप बोलो सर इसको लग रहा है कितने, टी बी आ जाएगा चौबीस बटे पाँच माइनस नौ बटे पाँच, चौबीस में से नौ माइनस करेंगे देखो चार गए, बीस में से पाँच और माइनस करें पंद्रह बटे पाँच, जो कि क्या आ जाएगा तीन। ठीक है, तीन आवर लग रहा है ट्रेन बी को, ट्रेन बी को तीन घंटे लग रहा है। Distance है कितना, तीन सौ साठ किलोमीटर। तीन सौ साठ किलोमीटर तीन घंटे में कवर कर रहा है, मतलब तीन एकम तीन, तीन दूनी छः और जीरो। speed कितनी है, एक सौ बीस किलोमीटर पर आवर। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, a person moved from a place A to B at two P M at a speed of four point five kilometre per hour and stayed at place B for one one point five hours and return to place A at a speed of six kilometre per hour. He came back place A at seven P M. What is the distance between A and B? तो वही एक पर्सन है, ए से बी जाता है, बी पे रुकता है डेढ़ घंटे के लिए, और फिर बी से ए से बी जाता है, बी से ए वापस आ जाता है। यहाँ से चलता है दो पी एम पे और सेवन पी एम पे रिटर्न आ जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन में बोल रखा है। अच्छा, यहाँ से जाने की speed क्या है, four point five kilometre per hour. यहाँ से वापस आने की speed है सिक्स किलोमीटर पर आवर। तो फोर पॉइंट फाइव मतलब नौ और छः, इनका मल्टीपल देखें तो नौ दूनी अठारह मल्टीपल आ रहा है, तो अपन Distance मान लेते हैं अठारह किलोमीटर। कोई दिक्कत है इसमें किसी को? कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अठारह किलोमीटर अगर वो साढ़े चार की speed से जाएगा तो कितना टाइम लगेगा, आप बोलो सर अठारह बटे साढ़े चार। और अगर अठारह किलोमीटर वो छः की speed से जाएगा तो कितना टाइम लगेगा, यहाँ से आ जाएगा। ठीक है, तो देखो इसको काटो, नौ दूनी अठारह, नौ पन्ना पैंतालीस पॉइंट फाइव, ऊपर लगाया जीरो, पाँच चौको बीस, चार घंटे यहाँ से आ रहा है, छः तीन अठारह, चार और तीन टोटल सात घंटे आ रहा है। ठीक है, इसको टाइम कितना लगा तो आप बोलो सर दो से सात पाँच घंटे ये होगा, जिसमें से डेढ़ घंटे उसने रुकने में वेस्ट कर दिए, तो ये तो गिनाएंगे नहीं, तो इसमें से डेढ़ घंटे माइनस करोगे तो क्या आ जाएगा, साढ़े तीन घंटे। सात यूनिट का मतलब है साढ़े तीन घंटे, तो अपन ने टाइम क्या माना था अठारह, इसका मतलब क्या हो जाएगा नौ किलोमीटर। अपन ने जो Distance माना था अठारह किलोमीटर, उसकी जगह अपना आंसर हो जाएगा नौ किलोमीटर। ठीक है, आगे देखो question number twenty five. Question number twenty five है अपने सामने, इसमें क्या दिया, दो पर्सन है P and Q are eight forty four metre apart. देखो यहाँ पी है, यहाँ क्यू है, दोनों के बीच की Distance है आठ सौ चवालीस मीटर।
ठीक है, P इधर चलता है, Q भी इधर चलता है, दोनों सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। P 12 की speed से जा रहा है, ये 8 की speed से जा रहा है, मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो अपन को क्या निकालना है, time निकालना है। रिलेटिव Distance कितना है, 844। रिलेटिव speed क्या हो जाएगी, सेम डायरेक्शन में जा रहा है, माइनस करके लिखना पड़ेगा। यहाँ से आ जाएगा time, काट लो इसको, time मिनट में आ जाएगा। अपन को चाहिए यहाँ से time सेकंड में आएगा, चार दूनी आठ, चार एकम चार, चार एकम चार, दो सौ ग्यारह। इसको मिनट में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, 60 से डिवाइड, छः तीन अठारह, तीन मिनट सभी ऑप्शन में दिया, बचेंगे कितने, 180 माइनस करो कितना आ रहा है, 31। तो three hours thirty one minute, C option अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखो question number 26, Vaibhav and Vignesh each travel a distance 78 kilometer such that speed of Vaibhav is faster than the speed of Vignesh. Sum of their speed is 91 kilometer per hour and total time taken by both is this. Speed of Vaibhav each travel distance such that speed of Vaibhav faster than this. Total time taken by this. देखो भैया क्या बोल रहा है कि 78 किलोमीटर वैभव ने चला, वैभव की speed मान लेते हैं अपन x, तो Distance अपॉन speed क्या हो जाएगा, time प्लस 78 किलोमीटर Distance इसने चला कितने की speed से, y की speed से। ठीक है, तो टोटल time लगा उनको तीन आवर थर्टी टू मिनट, मतलब three is to one by two, तीन दूनी छः और एक सात बटे दो। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से अपने पास यह आ जाएगा y, इधर x और अपॉन एक्स वाई, और 78 अगर अपन कॉमन ले लें तो बचेगा x प्लस वाई, और जो कि अपन को दिया है 91। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये 78 है, ये 91 और सात बटे दो चाहिए अपन को। वैभव की चाल बतानी है अपन को। देखो इसको देखें अपन, तेरह छः अठहत्तर होता है, ये होता है तेरह सत्ते इक्यानवे। ठीक है, 13 किसी ऑप्शन में दिख रहा है, एक ऑप्शन में दिख रहा है, क्योंकि अगर 13 कट जाएगा तो अपना काम हो जाएगा। अगर 13 52 रख के देखो, देखो 13 से ये कट जाएगा 4 बार में, ये 2 से ये 2 कट गया और 2 से ये कट गया 3 बार में। अभी भी क्या बच रहा है, तेरह तिया उनचालीस, क्या इसकी speed उनचालीस आ रही? बावन और उनचालीस नाइन्टी वन होते हैं क्या? नौ दो ग्यारह, पाँच तीन आठ और एक नौ, बिल्कुल होते हैं नाइन्टी वन। तो अपना करेक्ट आंसर यही हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर। अपन ने ये ऑप्शन रख के देख लिया, अगर इससे काम नहीं बनता तो और कोई ऑप्शन रख के देखते। A man cycles from P to Q at distance of 30 kilometer in 2 hours 42 minute, 48 minute. The road from P is travel road, level road for 18 kilometer and then it is uphill to Q. The man's average speed on the level road is 15 kilometer per hour. What is its average speed on uphill? देखो भैया, एक आदमी ने 30 किलोमीटर Distance कवर किया, 18 किलोमीटर तक लेवल सही है, उसके बाद कितना Distance बचा तो आप बोलो सर बारह, बारह किलोमीटर Distance बचा। ये 18 में उसकी एवरेज speed क्या रही 15, मतलब 18 किलोमीटर Distance उसने 15 की speed से कितने time में कवर कर लिया होगा, यहाँ से time आ जाएगा पाँच तीन पंद्रह, तीन पाँच से पंद्रह, तीन छः अठारह, सिक्स बाय फाइव आवर में कवर कर लिया होगा। ठीक है, टोटल time अगर अपन देखें तो ये कितना आ रहा है two hours forty eight minute. Sixty से कन्वर्ट करो, छः अट्ठे अड़तालीस, छः दाम के साठ, फोर बाय फाइव। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा पाँच दूनी दस और चार चौदह बटे पाँच घंटे, चौदह घंटे पाँच घंटे उसको टोटल लगे, जिसमें से छः बटे पाँच घंटे उसको यहाँ लगे। ठीक है, चौदह में से छः जाएंगे, आठ बचे पाँच घंटे उसको लगे। कितना Distance कवर करने में, बारह किलोमीटर का Distance कवर करने में उसको आठ बटे पाँच घंटे लगे। तो speed यहाँ से आ जाएगी, काट लो, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, तीन पाँच पंद्रह बटे दो, पंद्रह बटे दो kilometre per hour, kilometre per hour सब किलोमीटर पर आवर में दिया, साढ़े सात किलोमीटर पर आवर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 28 है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, a person travel at a speed of 48 kilometre per hour, he will reach his destination on time, he cover two third of the journey five by six of the time. If at what speed should he travel to cover the remaining distance to reach his destination on time. देखो भैया, अपन ने टोटल Distance मान लिया 48 किलोमीटर ही, तो 48 की speed से ये कितने time में कवर कर लेगा आप बोलो सर एक घंटा लगेगा उसको। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब उसको time लगाना है कितना, एक घंटा टोटल, जिसमें से टू थर्ड Distance कितना हो जाएगा इसका, 48 का टू थर्ड तीन से काटो, तीन एकम तीन, तीन छः अठारह, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस किलोमीटर चलने में उसने कितना टाइम लगा लिया, five by six of the time, मतलब पाँच बटे छः घंटे लगा। बचा कितना, तो आप बोलो सर एक बटे छः घंटा, जो उसको टोटल Distance कितना कवर करना है, टोटल Distance देखो अड़तालीस था जिसमें से बत्तीस कवर कर चुका है, बचा है सोलह, सोलह Distance उसको एक बटे छः आवर में कंप्लीट करना है। तो कितने की speed से चलना पड़ेगा, बोलो सर सोलह छक्का छियानवे किलोमीटर पर आवर की speed से चलना पड़ेगा, जब जाके एक घंटे में वो सोलह, एक बटे छः घंटे में सोलह किलोमीटर कवर कर पाएगा। ठीक है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो question number twenty nine, two car X and Y started running toward each other from two places to sixteen kilometre apart. The ratio of the speed of X and Y is this, the speed of X is this, after how many minutes X and Y meet each other. देखो X और Y की speed का रेशो दिया है अपन को फाइव रेशो सेवन, और X की speed भी दी है साठ किलोमीटर पर आवर। और क्या दिया है, two cars X Y start running toward each other two place दो सौ सोलह किलोमीटर अपार्ट। एक्स इधर से चल रहा है, वाई इधर से चल रहा है, दो सौ सोलह किलोमीटर अपार्ट। ठीक है, अगर पाँच का मतलब सात, बारह गुना तो बारह सत्ते चौरासी, इसका मतलब चौरासी। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। टाइम बताना है अपन को, तो टोटल Distance कितना है दो सौ सोलह, दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहा है, speed जुड़ जाएगी, जुड़ जाएगी तो कितनी हो जाएगी छः आठ छः चौदह, एक सौ चवालीस। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, काट लो इसको, बारह से ही कट जाएगा, बारह एकम बारह, बचेगा कितना आठ और एक नौ, बारह अट्ठे छियानवे, बारह एकम बारह, बारह अट्ठे छियानवे, बारह बारह जाए एक सौ चवालीस, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह। टोटल कितना टाइम लगेगा, three by two hour. Three by two hours का मतलब कितना हो जाएगा, तो आप बोलो सर इसको मिनट में कन्वर्ट करना है, साठ से मल्टीप्लाई कर दो, तीस नब्बे मिनट। ठीक है, आगे देखो question number thirty, train A and B of length this and this are running opposite direction on parallel track at a speed of this and this, in what time they cross each other. देखो दोनों को क्रॉस करना है तो दोनों का Distance जोड़ना पड़ेगा, कितना आएगा नौ छः पंद्रह, नौ दो ग्यारह और एक बारह, तीन दो पाँच और एक छः, छः सौ पच्चीस। और दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रही, मतलब ये इधर आ रहा है, ये इधर आ रहा है, दोनों की speed जुड़ जाएंगी।
speed जुड़ जाएंगे तो speed जोड़ लो, पाँच पाँच दस की जीरो, आठ छः चौदह और एक पंद्रह। देखो सबसे पहले तो पच्चीस पच्चीस छः छः सौ पच्चीस, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, पच्चीस बटे छः, time आ गया आर में, आर में नहीं, ये मीटर में है, ये किलोमीटर पर आवर में, तो इसको किलोमीटर पर आवर को क्या करना पड़ेगा, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट, क्योंकि time अपन से सेकंड में ही पूछा है। ठीक है, तो ये कितने किसमें, speed kilometre per hour, metre per second में कन्वर्ट करने के लिए फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई, ये आ जाएगा ऊपर एटीन। ठीक है, तो यहाँ फाइव बाई एटीन और है। अब काट लो इसको, छः तिया अठारह, पचम पच्चीस, पाँच तिया पंद्रह सेकंड लगेंगे। ये ऑप्शन करेक्ट आंसर। आगे देखो question number thirty one, A man walking at the rate of 4 kilometer per hour cross a tunnel in 18 minutes. What is the length of the tunnel in meter? एक पर्सन चार किलोमीटर पर आवर की speed से चल रहा है और एक टनल को क्रॉस करने में उसको 18 मिनट का time लगता है। What is the length of tunnel? 4 kilometre per hour की speed से चल रहा है, speed equals to distance upon time. ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो speed इंटू time बराबर Distance. Speed कितनी है, 4 किलोमीटर पर आवर, time लग रहा है उसको 8 मिनट, मीटर में ज्ञात करनी है तो 4 किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में फाइव बाई एटीन और time लग रहा है 18 मिनट, इसको सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 60 से मल्टीप्लाई, यहाँ कर लेते हैं थोड़ा सा। 4 किलोमीटर को five by eighteen metre per second में, 18 मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 60 से मल्टीप्लाई। ठीक है, तो यहाँ से time आ जा, time नहीं Distance आ जाएगा मीटर में। 18 से 18 कट गया, पाँच छः इकतीस, तीस चौको बारह, तो जीरो बारह सौ अपना करेक्ट आंसर। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो question number 1, a lady walk to her office every day from home and maintain a fixed time for the same. On one day she decrease her speed by 25% by what fraction her usual time late. देखो speed का रेशो अगर अपन देखें 25% कम कर दी, मतलब 1/4। पहले वो 4 से जा रही थी, अब वो 3 से जा रही है, तो time का रेशो क्या हो जाएगा, आप बोलो सर time 3 से 4 हो जाएगा, तो कितना बढ़ गया, आप बोलो सर ये बढ़ गया वन बाय थ्री। सामान्य समय से किस फ्रैक्शन तक देरी होगी, वन बाय थ्री तक की देरी होगी उसको। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 है अपने सामने, P and Q are two towns A man drives from P to Q at an average speed of 50 kilometre per hour. He stop at Q for 4 hours, then head back to P at an average speed of 40 kilometre per hour. Following the same route, what is the average speed if he takes 20 hour for entire trip? देखो क्वेश्चन बहुत आसान है। speed का अगर अपन रेशो की बात करें तो speed का रेशो निकाल सकते हैं पचास रेशो चालीस या पाँच रेशो चार आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से time का रेशो भी आ जाएगा फोर रेशो फाइव, मतलब टोटल कितना है नाइन यूनिट। नाइन यूनिट का मतलब कितना दिया, बाईस आवर्स उसको टोटल लगे, जिसमें से चार घंटे वो रुक गया। अगर बाईस घंटे उसको टोटल लगे जिसमें चार घंटे रुक गया तो अठारह घंटे, तो एक का मतलब क्या आ गया दो घंटे, तो चार का मतलब कितना आ गया आठ घंटे। पचास की speed से आठ घंटे तक अगर वो चलेगा तो आठ पंजे चालीस, चार सौ किलोमीटर चला होगा। ठीक है, चार सौ जाने में लगा, चार सौ आने में, टोटल time distance कितना हो गया आठ सौ। टोटल Distance हो गया अपने पास आठ सौ, टोटल time कितना लगाया उसने बाईस, तो यहाँ से एवरेज speed आ जाएगी। काट लो इसको, ये दो से कट जाएगा, क्या आ जाएगा चार सौ बटे ग्यारह। अब अपन को सौ बटे ग्यारह का मतलब पता है नाइन पॉइंट जीरो नाइन, ये सौ बटे ग्यारह का मतलब होता है, तो चार सौ बटे ग्यारह का मतलब क्या हो जाएगा नौ चौको छत्तीस पॉइंट छत्तीस, चार सौ बटे ग्यारह, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर। ठीक है, आगे देखो question number three, a girl cycle from A to B a distance of पच्चीस kilometre in two hours twenty minute. The road from travel a level road फिर fifteen kilometre, then the slope down to B. The average speed of the girl on the level road is ten kilometre per hour. Her average speed downhill speed. देखो क्वेश्चन वही अभी किया था अपन ने, सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है, तो कोई डरने वाली तो बात है ही नहीं। जब एक कर सकते हैं दूसरा भी कर सकते हैं। देखो पच्चीस किलोमीटर चल रही है वो टोटल, जिसमें से पंद्रह किलोमीटर तक लेवल रोड है। ठीक है, तो पच्चीस किलोमीटर पंद्रह किलोमीटर उसने दस की speed से चला, कितना time लगा हुआ तो आप बोलो सर one point five hour, one point five hours लगे हुए। टोटल time कितना लगा है, टोटल time लगा है two hours plus twenty by sixty hour, तो ये हो जाएगा two by one by three, ये हो जाएगा कितना तीन दूनी छः और एक सात बटे तीन, और वन बाय टू का मतलब वन पॉइंट फाइव का मतलब क्या होता है थ्री बाय टू, तो इसमें से थ्री बाय टू माइनस कर लो, सात दूनी चौदह और तीन तिरका नौ बटे छः, चौदह में से नौ जाएंगे पाँच बचेगा, पाँच बटे छः घंटे अभी उसके पास बचे हैं। बचे हैं मतलब, मतलब पाँच बटे छः घंटे में उसने बचा हुआ Distance कवर किया होगा। बचा हुआ Distance कितना है, पंद्रह किलोमीटर तक लेवल रोड है, बचा दस किलोमीटर, दस किलोमीटर उसने पाँच बटे छः घंटे में कवर कर लिया, पाँच दूनी दस, छः दूनी बारह किलोमीटर पर आवर की speed से। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, a train travel for five is to one by two hours, first half of the distance is cover by sixty kilometre per hour, other half distance cover twenty metre per second, total distance travel in kilometre. देखो सबसे पहले ट्वेंटी मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करो, अठारह बटे पाँच, पाँच चौको बीस और अठारह चौको बहत्तर kilometre per hour, kilometre per hour. ठीक है, अब अपने पास दोनों speed आ गई किलोमीटर पर आवर में, ये साठ है ये बहत्तर है, साठ और बहत्तर का मल्टीपल देख लो तो मेरे को बारह दिख रहा है, बारह छः बहत्तर, तो एक सौ बीस, एक सौ बीस Distance मतलब दो सौ चालीस Distance मैंने मान लिया। कोई दिक्कत इसमें किसी को, कुछ भी मान सकते हैं। Divide by sixty, divide by sixty, कितना time लग रहा है total, distance upon speed time आ जाएगा। तो ये कट गया छः दूनी बारह, दो, ये जीरो जीरो छः, ये बहत्तर है भैया। ठीक है, बारह छिंग बहत्तर और बारह धाम के एक सौ बीस, तो इधर से आ गया पाँच बटे तीन। ठीक है, इधर दो लगा, इधर पाँच बटे तीन लगा, मतलब कितना time लग गया, तीन दूनी छः, पाँच ग्यारह बटे तीन आर. और लगना कितना चाहिए था इतना, मतलब ग्यारह बटे तीन यूनिट का मतलब है पाँच दूनी दस और एक ग्यारह बटे दो यूनिट। तो यहाँ से एक यूनिट का मतलब निकाल लेंगे अपन आसानी से। एक यूनिट का मतलब क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू, तो अपन ने जो दो सौ चालीस माना था उसमें तीन बटे दो से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये कट जाएगा दो एकम दो, दो दूनी चार, एक सौ बीस मल्टीप्लाई बाय तीन, बारह तीन छत्तीस, तीन सौ साठ किलोमीटर अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है अपने सामने, इसमें क्या बोल रहा है, when a person travel at a speed of eight is to one by three kilometre per second, तो ये हो जाएगा आठ तीन चौबीस और एक पच्चीस बटे तीन मीटर पर सेकेंड। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। He will reach his destination on time. He covered two by three of the journey is five by eight of the time. At what speed should he travel to cover a remaining distance to the reach destination of time? देखो सबसे पहले अपन Distance मानते हैं। Distance क्या मानेंगे, देखो एक तो ये पच्चीस से डिवाइड होना पड़ेगा, तो पच्चीस मान लो, ठीक है, फिर इधर तीन से भी डिवाइड करना पड़ेगा, इसमें तीन नहीं आता, तीन का मल्टीपल भी, इधर आठ से भी डिवाइड करना पड़ेगा तो आठ का मल्टीपल भी। ये अपन ने Distance मान लिया। ठीक है, अब अपन को पता है क्या, ये speed है, ये Distance है, तो यहाँ से time निकल जाएगा। Distance upon speed equals to time, पच्चीस इंटू तीन इंटू एट, पच्चीस बटे तीन बटे तीन ऊपर आ जाएगा। यहाँ से time निकालो, पच्चीस से पच्चीस कट गया, ये आ गया time कितना, आठ तीन चौबीस तीन बहत्तर सेकेंड। उसको टोटल सेवेंटी टू सेकेंड का time लगता है Distance कवर करने में। ठीक है, Distance कौन सा, ये time आ गया अपने पास सेवेंटी टू सेकेंड। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। देखो टू बाई थ्री Distance उसने कवर कर लिया फाइव बाई एट time में। अगर टू बाई थ्री कवर कर लिया तो बचा कितना, वन बाई थ्री। इसका वन बाई थ्री कितना हो जाएगा, पच्चीस इंटू एट, मतलब ये Distance उसको कवर करना है। Time कितना बचा है उसके पास, फाइव बाई एट time हो चुका है, तो इसका फाइव बाई एट हो चुका है, तो बचा कितना, थ्री बाई एट, आठ से एक कट जाएगा नौ बार में, नौ तीन सत्ताईस सेकंड। ये आ गई अपनी speed, लेकिन ये काय में आएगी, मीटर पर सेकंड में। अपन को चाहिए किलोमीटर पर आवर में, किलोमीटर पर आवर में चाहिए तो अठारह बटे पाँच से और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब कर लो इसको सॉल्व, तो देखो पाँच से ये कट गया पच्चीस, पाँच बार में, नौ तीन सत्ताईस, नौ दूनी अठारह, पाँच दूनी दस, अस्सी बटे तीन, तीन से काटो तीन दूनी छः, तीन अठारह, बचेगा दो बटे तीन, छब्बीस सही दो बटे तीन अपने क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, जो कि डी ऑप्शन में दिया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है अपने सामने, the speed of wind during a storm is ten raise to the five millimetre per second, how long will it take to a dust particle suspended in air to travel one kilometre. देखो Distance कितना, वन किलोमीटर, तो एक हज़ार मीटर आ गया, मीटर, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब इसकी speed क्या दी है, आप बोलो sir ten raise to the power five का मतलब पाँच जीरो मिलीमीटर, मिलीमीटर को अगर मीटर में कन्वर्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा, एक हज़ार से डिवाइड, ठीक है, पर सेकंड, पर सेकंड कोई दिक्कत नहीं, अपन को सब सेकंड में ही निकालना है, बस इसी को सॉल्व करना है अब अपन को। तो देखो ये तीन जीरो से ये तीन जीरो कट गई, ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गई, इधर मीटर था इधर सेकंड था, तो मीटर से मीटर कट गया, टेन सेकंड अपने क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ गया, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर। ठीक है, आगे देखो question number seven, how much time does earth take to rotate an angle of 135 degree about its axis. देखो अपन को पता है, क्या पता है, 360 डिग्री रोटेट करने में उसको 24 घंटे लगते हैं। ठीक है, अगर 360 डिग्री रोटेट करने में तो चौबीस घंटे लगते हैं तो 135 रोटेट करने में time लगेगा, अपन ने टी मान लिया। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। सबसे पहले इसको काटो, देखो पाँच से कट जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस, बचेगा एक, पाँच दूनी दस, पाँच से एक कट जाएगा, पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस, नौ से कट जाएगा, नौ तीय सत्ताईस, नौ अट्ठे बहत्तर, आठ से एक कट जाएगा, तीय चौबीस। तो टाइम इक्वल्स टू आ गया थ्री टू जा थ्री थ्री जा नाइन आर, लेकिन अपन से सेकंड में पूछा है तो सिक्सटी से मल्टीप्लाई किया मिनट में और सिक्सटी से मल्टीप्लाई किया सेकंड में, क्या आ गया छत्तीस सौ इंटू नौ, नौ से मल्टीप्लाई करो जीरो जीरो नौ छक्का चौवन की चार, एक ही ऑप्शन में यूनिट डिजिट दिख रहा है, ये अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। और नौ तीय सत्ताईस, नौ छक्का सत्ताईस और पाँच बत्तीस, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो question number eight, the speed of a bus without stoppage is चालीस kilometre per hour, with stoppage eight kilometre per hour. कितने की कमी आ गई? तो आप बोलो सर आठ किलोमीटर की कमी आ गई एक घंटे में, एक घंटे में आठ किलोमीटर की कमी आ गई। एक घंटा आठ किलोमीटर चलने में उसको कितना टाइम लगेगा चालीस की speed से? आप बोलो सर इतना टाइम लगेगा किलोमीटर पर आवर, ठीक है, किलोमीटर से किलोमीटर पड़ गई, ये आ गया आर ऊपर, ठीक है। इसको आर में नहीं पूछा अपन से मिनट में पूछा, मिनट में कन्वर्ट करने के लिए साठ से मल्टीप्लाई कर दो तो देखो आठ पंजे चालीस और पाँच से एक हट जाएगा बारह टाइम में, उसको बारह मिनट के लिए ठहरती है एक घंटे में, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। Thank you so much.